मार्केट को उसके हिसाब से चलने दो, आपको मार्केट के हिसाब से चलना है। Seven lakh in a month profit बनाया था।
अब भगवान को थोड़ी बताना है दुनिया कैसे चलानी है।
हाँ, यही चीज़ है। हर किसी की फैमिली में किसी ना किसी ने ट्रेड किया होता है और वो कोई ना कोई जो होता है वो सक्सेसफुल नहीं होता है।
हम्म।
उन्होंने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिए और फर्स्ट ट्रेड मेरा मैं टेन थाउजेंड के प्रॉफिट में। सारा खेल डिसिप्लिन का ही और साइकोलॉजी का ही है सर।
Big Bull series के पॉडकास्ट में जो आज गेस्ट है ना, उन्होंने अपने मामा जी को ट्रेडिंग करते हुए पहली बार देखा और ये भी देखा कि एक दिन के अंदर गुजरात इलेक्शंस के टाइम पे भारतीय एयरटेल के स्टॉक में शॉर्टिंग करके साठ हज़ार का प्रॉफिट कमाया। तो लगा यार बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। 2020 में खुद घुस गए <laughs> मामा जी से ही पच्चीस हज़ार रुपया लोन लेके। एक हफ्ते के अंदर वो पच्चीस हज़ार का पैसा दस हज़ार की वैल्यू पे आके गिर गया। पता लगा कि यार नुकसान भी होता है, सिर्फ प्रॉफिट नहीं। अब यहाँ पे आके सीखना भी शुरू किया, लेकिन ऐसे बहुत सारे पड़ाव आए जहाँ पे लॉस बहुत खाए। इनफैक्ट एक पॉइंट इन टाइम पे ये ढाई लाख रुपए के लॉस पे बैठे थे और इनको पता था कि वो लॉस क्यों हो रहा है, क्योंकि इनमें लालच पूरी तरह से भरा हुआ था। मतलब it was a negative thing. इस चीज़ से वो आज भी इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं खुद को। लेकिन एक पॉइंट ऐसा भी आया जब एक महीने के अंदर उन्होंने सात लाख रुपए का प्रॉफिट बनाया। Scalping is one major area Mister Scalper sort of gets into. लेकिन आज की तारीख में सुबह जब मार्केट खुलता है और शाम को जब मार्केट बंद होता है, इसके बीच में बंद करके गेट दोस्तों के साथ मार्केट, सिर्फ मार्केट, नो खाना नो पीना, पानी अगर ग्लास पड़ा है ठीक है, अदरवाइज खाना पीना लंच करेंगे जी मार्केट खत्म होने के बाद। Very interesting mister scalper Sanchit, बड़े ही इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन थी, शायद सीखने को मिलेगा, पक्का सीखने को मिलेगा। आइए शुरू करते हैं। ओके Sanchit, Mr Scalper, यार नाम बड़ा अच्छा है यार यूट्यूब चैनल का। आई मीन पहले से ही बता के रखे, बंदे को कन्फ्यूजन ही नहीं होती है कि जो नाम लिख दिया वही है। But I am pretty sure कि you would be into something, some other things as well, other formats of trading too. So yeah my first question is always कि आपने शेयर मार्केट या शेयर या स्टॉक वर्ड किस एज में, यू ट्वेंटी फोर आपने अभी बताया, तो आप ऑलरेडी वेरी यंग हो, बट आपने शेयर वर्ड या स्टॉक वर्ड कब सुना?
हाँ जी। सर जब मैं I think ten twelve years का था तब से आ, मेरे मामा एक्चुअली शेयर मार्केट में काम करते थे।
ओके,
तो क्या होता था कि जब मेरे समर वेकेशंस होते थे तो वो छुट्टी ले लेते थे अपने ऑफिस वगैरह से, और उसके बाद पूरे दिन मैं देखता था वो लैपटॉप पे काम करते रहते थे और सामने सी एन बी सी चलता रहता था और मैं देखता रहता था ये क्या करते हैं, मतलब पूरे दिन मतलब कंप्यूटर पे टिक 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 ऐसे कर रहे हैं और सामने बाय सेल बाय सेल का लोग बोल रहे हैं, कुछ समझ तो आता नहीं था। और मेरे को बहुत गुस्सा आता था उस टाइम पे क्योंकि मेरे को टीवी पे देखने होते थे कार्टून्स।
ओह
तो उस टाइम पे मतलब इस जरिए मैं ट्रेडिंग से जुड़ा कि मतलब ये क्या करते हैं, ये मैंने फिर उनसे पूछा। तो फिर उन्होंने बताया कि शेयर मार्केटिंग होती है, एक शेयर ट्रेडिंग, उसमें बाय सेल ऐसे करके ऐसे प्रॉफिट बनता है, लॉस होता है, इस तरीके से। तो उस टाइम पे तो कुछ समझ आया नहीं। तो मतलब फर्स्ट इंटरेक्शन मेरा इस तरीके से हुआ था। उसके बाद जो मेजर मेरा ट्रेडिंग से जुड़ा हुआ वो 2017 में जब मैं 19 इयर्स का था, गुजरात इलेक्शन हो रहे थे उस टाइम पे।
ओके। ओके। अच्छा। ओके।
हाँ, गुजरात इलेक्शन थे उस दिन। मेरे मामा एक्चुअली ट्रेड कर रहे थे मेरे सामने, फर्स्ट टाइम मतलब ट्रेड कर रहे थे। तो उन्होंने भारती एयरटेल को शॉर्ट किया था उस दिन, मेरे को आज भी याद है वो ट्रेड। और एक दिन में उनका सिक्सटी थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ था।
वाओ।
अ, तो वो देख के मतलब एक तो मेरी जितना मैंने सीखा था कि भाई जो नॉर्मल आपको पता है जॉब से सैलरी होती है वो स्टार्टिंग में आपको कितनी मिलती है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड इतनी होती है।
ओके।
और वो मेरे सामने किसी ने एक ट्रेड में सिक्सटी थाउजेंड का प्रॉफिट बनाया, तो वो देख के मैं एकदम से सरप्राइज हो गया कि मतलब ट्रेडिंग में पैसा बनता है, मतलब ये चीज़ है कि ट्रेडिंग से आप पैसा बना सकते हो।
हम्म।
तो वहाँ से फिर मैंने सीरियसली मतलब इस चीज़ के ऊपर थोड़ा फोकस करना स्टार्ट किया।
वर्क करना शुरू किया।
देन उसके बाद 2018 ऐसी मतलब सीखते सीखते कैश मार्केट में थोड़ा बहुत किया, अ, उसमें निकल गया 18 और 19, क्योंकि एक्चुअली मैं क्या हूँ, क्रिकेटर था उस टाइम पे, क्रिकेट खेलता था, दिल्ली के क्लब क्रिकेट वगैरह में खेलता रहता था।
ओके, क्रिकेटर भी थे। ओके।
तो पूरा फोकस तो मेरे का ये था कि मेरे को क्रिकेटर ही बनना है। अब जैसे ही कोविड आया, मतलब ग्राउंड्स वगैरह बंद हो गए, प्रैक्टिस बंद हो गई। अब हार तो मान के बैठ नहीं सकते क्योंकि और उसमें कुछ कर भी नहीं सकते थे आप कोविड के टाइम में, और कुछ आपके पास था नहीं, पढ़ाई हमने करी नहीं थी क्रिकेट के चक्कर में।
हम्म। <laughs>
तो अब हमारे पास एक ही रास्ता था, ट्रेडिंग।
Okay okay.
तो फिर सीरियसली हमने ट्रेडिंग में स्टार्ट किया 2020 में। मेरे को फ्यूचर एंड ऑप्शन के बारे में पता चला
ओके।
फर्स्ट टाइम में। तो जो फ्यूचर एंड ऑप्शन में मेरे को याद है, मैं पहले क्या होता था, जो टीवी पे जिसने भी बाय सेल दे दिया, जैसे निफ्टी पे किसी ने बाय दिया, बैंक निफ्टी पे बाय दिया, तो वही समझ आता था, उससे पहले और कुछ तो इतना नॉलेज था नहीं। तो फिर जब मैंने टीवी पे देखा, बैंक निफ्टी का किसी ने बाय कॉल दिया था, फर्स्ट मेरा फ्यूचर ट्रेड, और मैंने बाय कर लिया।
हम्म।
अ, मेरे अकाउंट में शायद मेरे को एफ एन ओ करने के लिए ज़्यादा अमाउंट नहीं दी गई थी, क्योंकि मामा को भी पता था एफ एन ओ में क्या कितना लॉस हो सकता है या नॉलेज अभी उतनी नहीं है तो एफएनओ में करना रिस्की है।
कितने, किसने पैसे दिए थे, किसने?
एक्चुअली मेरे अ, जो बड़े मामा हैं उन्होंने ही मेरे को फंड किया था।
ओके। <laughs>
हाँ जी, तो उन्होंने मेरे को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिए थे ट्रेडिंग करने के लिए।
एंजल investor.
हाँ जी, एंजल investor, वो मेरे फर्स्ट investor थे।
<laughs> हम्म।
तो उन्होंने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिए और फर्स्ट ट्रेड मेरा, मैं टेन थाउजेंड के प्रॉफिट में फर्स्ट डे।
Not bad.
अब वो अ, वो बोलते हैं ना बिगिनर्स लक एक होता है ट्रेडिंग में। तो जैसे ही फर्स्ट डे मेरे को टेन थाउजेंड प्रॉफिट हुआ, मैं मतलब मेरे को तो ये आ गया कि मेरे को तो सब आ गया, मतलब बहुत आसान है ये चीज़ तो।
हाँ, ये तो बहुत से, ये तो बहुत आसान है, ऐसे मामा जितने सालों से करते आ रहे हैं, पता नहीं क्या ही था ये।
हाँ हाँ, ये तो बहुत इजी है। तो फिर ग- क्या हुआ, मैं आई थिंक टू थर्टी का टाइम होगा, एक घंटा बचा था मार्केट क्लोज होने में। टेन थाउजेंड का प्रॉफिट मैं होल्ड करके बैठा हुआ हूँ। कुछ न्यूज़ आ गई अमेरिका से रिलेटेड के अ, अमेरिका में कोविड का कुछ वेव वगैरह मतलब ज़्यादा बढ़ रही है, कोविड का अटैक ज़्यादा हो रहा है। तो बैंक निफ्टी शायद आधे घंटे में 700 पॉइंट नीचे गिर गया, 700 पॉइंट्स। और वो मेरा टेन थाउजेंड प्रॉफिट से वो सेवन थाउजेंड लॉस में चला गया पूरा ट्रेड सिर्फ आधे घंटे के अंदर।
वाओ, शिट। ओके।
तो वो मेरी पहली सीख थी कि भाई मार्केट इतना भी आसान नहीं है जो लोग सोचते हैं कि बस आओ और इसमें पैसा बना दो, या ये चीज़ जो है
Roller coaster ride.
Roller coaster ride है।
अभी तो पागलपन हो गया होगा कि यार ये क्या था, एक सब, सब कुछ बदल गया है।
हाँ, एकदम से मतलब लॉस हुआ। उसके बाद फिर मेरे को समझ आया कि नहीं, थोड़ा ये मुश्किल काम है, इसको थोड़ा अच्छे से नॉलेज इसकी गेन करनी पड़ेगी अगर फ्यूचर ऑप्शन में काम करना है तो। क्योंकि क्या हो रहा था ना सर कि कैश मार्केट में तो मैं ट्रेड ले रहा था, कैश मार्केट में तो प्रॉफिट हो रहा था उस टाइम पे।
हम्म।
मतलब कैश मार्केट में एक तो क्वांटिटी आपकी थोड़ी लिमिट में रहती है, तो आपका रिस्क रिवॉर्ड भी थोड़ा देख के आप अ, जो है वो ट्रेड कर पाते हो।
हम्म। करेक्ट।
बट ऑप्शन एंड फ्यूचर में क्या होता है, आपके पास लालच आ जाता है। तो उसके बाद अ, फिर मेरे मामा ने मेरे को कॉल किया, तो उन्होंने फिर पूछा कि क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ। फिर मैंने उनसे डिस्कस किया, तो फिर उन्होंने मेरे को समझाया कि अ, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ अभी फ्यूचर ऑप्शन से थोड़ा दूर रहे, कैश मार्केट में ट्रेड कर।
ओके। तो उन्होंने जब पच्चीस हज़ार रुपया दिया तो उन्होंने, um, did he tell you कि यार, um, किससे शुरू करेगा, कैश से शुरू करेगा, इंट्रा से शुरू करेगा या एफ एंड ओ में?
कैश मार्केट, हाँ जी। हाँ, उन्होंने मेरे को हमेशा से ही, मतलब स्टार्टिंग से ही उन्होंने कैश में ही बोला था।
अच्छा।
अ, लेकिन मैंने उनको मतलब फोर्स किया। कैश में क्या होता था, मतलब जैसे एक दिन दो सौ रुपये प्रॉफिट बना, एक दिन चार सौ रुपये प्रॉफिट बना, तो फिर दो चार दिन तो मैं खुश हुआ प्रॉफिट से। फिर म, मेरे जो बाकी दोस्त थे वो भी कुछ ट्रेड कर रहे थे। एक्चुअली मेरे एक दो फ्रेंड हैं जो अभी भी मेरी टीम में हैं।
ओके।
आ, आ, वो मेरे मतलब मेरे से पहले से वो ट्रेड कर रहे हैं, तो वो प्रॉफिट बताते थे, आज मेरा दो हज़ार प्रॉफिट हुआ, चार हज़ार प्रॉफिट हुआ। अब आपके दोस्त का या आपके किसी जानने वाले का चार हज़ार प्रॉफिट हो रहा है और आपका दो सौ रुपये चार सौ रुपये प्रॉफिट हो रहा है, तो थोड़ा वो होता है कि नहीं यार मेरे को भी इतना प्रॉफिट करना है।
आ, तो फिर मैंने फोर्स किया कि नहीं मेरे को एफ एन ओ ही करना है, मैं एफ एन ओ ही कर लूँगा, कैश मार्केट में तो प्रॉफिट कर ही रहा हूँ, एफ एन ओ में भी कर लूँगा, इस तरीके से।
हम्म। तो जब जब ट्रेड करने लगे मामा जी की गाइडेंस में, तो घर वालों से कोई रेजिस्टेंस तो नहीं था कि यार ये क्या कर रहे हो, पहले पढ़ाई करो या पहले क्रिकेट की तरफ दो?
नहीं, एक्चुअली क्या हुआ ना, आ, शुरू में काफ़ी वो था, क्योंकि आपको भी पता है इंडिया में ट्रेडिंग को तो मतलब किसी को बताओ, एक तो क्या होता है ना इंडिया में हर किसी की फैमिली में किसी ना किसी ने ट्रेड किया होता है और वो कोई ना कोई जो होता है वो सक्सेसफुल नहीं होता, ये चीज़ की वो रहती है।
हम्म। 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 यही तो बदलनी है अपने को, यही तो चेंज करनी है।
हाँ, तो वो क्या वो क्या हुआ, जब घर वालों ने बात करी, अ, मतलब आपस में बात करी कि ट्रेडिंग में जा रहा है अब, अ, क्रिकेट में तो इसका कुछ मतलब वो नहीं, हो नहीं रहा, लॉकडाउन वगैरह लगा हुआ है तो ट्रेडिंग में जा रहा है, वरना वो मैं थोड़ा डिप्रेस सा हो गया था, क्रिकेट मेरा छूट गया था उस वजह से। तो घर वालों को भी ये था कि कुछ इसे करने के लिए वो होना चाहिए। तो फिर लेकिन जब उन्होंने आपस में बात करी तो कोई रिश्तेदार कह रहा कि अ, किसी का घर बिक गया ट्रेड करते हुए, अ, किसी का पचास लाख रुपए लुट गया ट्रेड करते हुए, तो ये सारी चीज़ें सुनने को मिली।
होता है।
लेकिन फिर भी दो महीने मैं बोलता हूँ कि बहुत रेजिस्टेंस फेस किया मैंने ट्रेडिंग को लेकर।
हम्म ओके।
अ, लेकिन मामा का पूरा सपोर्ट था इस चीज़ में कि नहीं कर लेगा, मैं मतलब ट्रेडिंग में बनता है पैसा, ये चीज़ पॉसिबल है, अगर डिसिप्लिन से करेगा तो चीज़ हो जाएगी, क्योंकि डिसिप्लिन ही मेन चीज़ है, बाकी तो टेक्निकल्स ये सब तो सबको ही आता है, बस सारा खेल डिसिप्लिन का ही और साइकोलॉजी का ही है सर।
तो जब सात हज़ार का लॉस हुआ तो मामा जी ने पहले एंटिसिपेट कर लिया होगा ये होएगा ऐसा कुछ, तो उस पॉइंट इन टाइम पे क्या एडवाइस मिली फिर?
एक चीज़ उन्होंने समझ ली कि मेरे जो एग्जिट्स थे ना वो ख़राब था उस, उस ट्रेड में, एग्जिट मेरा ख़राब था, तो उन्होंने मेरे को एग्जिट को लेकर समझाया कि किस तरीके से एग्जिट हमें करना चाहिए। आ, कभी भी किसी ट्रेड को ज़्यादा देर, कई लोग क्या होता है कि लॉस वाले ट्रेड को ज़्यादा देर लेके बैठ जाते हैं, विनिंग ट्रेड को नहीं बैठ पाते लेके, ऐसा हाँ मतलब यही चीज़ दिक्कत है।
ऐसा ही होता है, ज़्यादातर नहीं होता, यही है।
तो उन्होंने कहा कि जब दस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा था उस टाइम पे बुक नहीं किया तो वो दस हज़ार का प्रॉफिट आठ आया होगा, ऐसा तो नहीं वो एकदम से सीधा माइनस पाँच हज़ार आ गया, वो आठ आया, सात आया, छः आया, कहीं पे तो आपको अपनी एक प्रॉफिट लिमिट भी लगानी पड़ेगी ना।
हम्म।
अगर मार्केट रिवर्स कर रहा है तो आपको हो एक पॉइंट देखना पड़ेगा कि नहीं यार इससे नीचे अगर जाएगा तो मैं निकल जाऊंगा, उसके बाद चाहे मार्केट चला जाए ऊपर।
हम्म।
वो डिसिप्लिन जब तक नहीं लाओगे ना आप, तब तक दिक्कत मार्केट के अंदर बनी रहेगी आपके लिए।
वही जो ग्रीड वाला पॉइंट है कि एफ एन ओ में ग्रीड दिख जाता है और बंदा कहता है दस हो गया तो पंद्रह भी हो जाएगा।
मैंने एक, एक हफ्ते का ब्रेक लिया, अपना टाइम लिया, उसके बाद मैंने दोबारा स्टार्ट किया और उसके बाद मेरा ट्वेंटी जो लॉस हुआ था वो दोबारा से थोड़ा लॉस हुआ मेरे को, और मेरा ट्वेंटी फाइव से आई थिंक टेन थाउजेंड मेरा फंड बचा होगा अकाउंट के अंदर।
ओके।
आ, तो मतलब सीखते सीखते चीज़ों को करते हुए अगले एक दो महीने मैंने सिर्फ बहुत छोटी छोटी क्वांटिटी में करा। देन जब ट्वेंटी ट्वेंटी में एक बुल रन आया था, वहाँ पे मेरा एक अच्छा पैसा बना।
हाँ।
वहाँ पे मतलब दस हज़ार से मैंने पचास हज़ार किया अकाउंट को, फाइव टाइम्स मैंने उस अकाउंट को लेके गया। लेकिन फिर वही होता है ना, जब trader का यही वो अप डाउन अप डाउन चीज़ें चलती रहती हैं। जब आपका दस से पचास हुआ उस टाइम आप इतने यूफोरिया में आ जाते हो कि मतलब एक एक तो उस टाइम पे हर्षद मेहता की वेब सीरीज आई थी।
हाँ। <laughs> काफी कुछ हो रहा है जिंदगी में Sanchit तुम्हारी।
हाँ,
ओके देन
तो हर्षद मेहता की वेब सीरीज आई थी, तो उसमें क्या हुआ, बहुत चीज़ें उससे इंस्पायर होके भी, आपको पता है उससे इंस्पायर होके कितने लोग ट्रेडिंग में आए हैं, स्पेशली उस टाइम के बाद बहुत ज़्यादा।
बहुत बहुत।
तो उसके बाद क्या हुआ कि वो जब फिफ्टी थाउजेंड मेरे हुए और मैं मतलब बिल्कुल टॉप पे था, मेरे को ऐसा लग रहा था मैं सीख चुका हूँ ट्रेडिंग, एंड देन फिर डिक्लाइन एक आता हुआ दिखाई दिया, जहाँ पे मैंने फिफ्टी थाउजेंड का पूरा अकाउंट ब्लो कर दिया।
हम्म। ओ माय गॉड।
पूरा जो पूरा मेरा अकाउंट था वो ज़ीरो होता हुआ दिखाई दिया।
ये जो तुम बाय सेल कर रहे थे Sanchit, वो किस बेस पे, किसने बताया कौन सा कॉल लेना है, कौन सा पुट लेना है, या मार्केट की गंगा में या मार्केट के समुद्र में साथ बहे जा रहे थे खुद ही?
हाँ जी। मेरा एक फ्रेंड है आकाश, आ, उस आ, उसकी मतलब उसके साथ ही मैं ट्रेड करता हूँ, मतलब उस टाइम पे करता था।
हम्म।
तो उसके साथ जब मैं ट्रेड करता था तो मतलब उसकी पकड़ काफ़ी अच्छी थी मार्केट को लेकर, ट्रेंड को लेकर, तो उससे मैं काफ़ी कुछ सीख रहा था प्राइस एक्शन को लेकर।
Price action. Hmm.
हाँ जी। तो इंडिकेटर्स पे तो मेरे को शुरू में मैंने, क्योंकि एक्चुअली मैंने बहुत वीडियोस देखी थी इंडिकेटर्स को लेकर, और इंडिकेटर्स में आप बैक टेस्ट जितना मर्जी कर लो, बैक टेस्ट में तो आपको लगेगा कि बस मेरे को मिल गया, कल से मैं ये स्ट्रैटेजी लगाऊंगा और बस कल से मेरा पैसा बनना स्टार्ट हो जाएगा।
Okay.
लाइव मार्केट में आप आके देखते हो वो इंडिकेटर एक सेकंड में ऊपर होता है, एक सेकंड में नीचे हो जाता है, सेम चीज़, और वो नहीं काम करता। मेरे लिए पर्सनली काम नहीं किया, किसी के लिए करा होगा तो मेरे को नहीं पता, बट मेरे लिए इंडिकेटर्स काम नहीं करे।
Okay.
तो फिर मैंने प्राइस एक्शन पे पूरा फोकस किया कि नहीं, प्राइस एक्शन जो चीज़ है वो आ, हम लोगों को वो करनी चाहिए।
Hmm. राइट.
फिर एक्चुअली जो बड़ा लॉस मेरे को हुआ, जो फिफ्टी थाउजेंड का डेंट मेरे को पड़ा, वो एक्चुअली मैं बोलता हूँ मेरे प्राइस एक्शन की बजाय मेरी साइकोलॉजी की वजह से पड़ा। एक्चुअली उस टाइम पे क्या हुआ कि यूरोप में हम लोग न्यूज़ सुन रहे थे कि सेकेंड वेव आ रही है कोविड की, और हमारा मार्केट ऑल टाइम हाइज पे ऑल टाइम हाइज बनाया जा रहा था।
Okay. राइट.
अब मेरी साइकोलॉजी में ये मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं और लोगों को भी ये बोलना चाहूँगा, जैसे आज भी, जैसे इस वक्त भी आपको पता कोविड की बातें चल रही हैं और मार्केट उसकी वजह से नीचे जा रहा है, उस टाइम पे भी ऐसा था कि विदेशी मार्केट गिर रहे थे और हमारा मार्केट ऑल टाइम हाइज पे ऑल टाइम हाइज बनाया जा रहा था।
हाँ। करेक्ट।
तो मेरी साइकोलॉजी में ये पॉइंट हो गया था उस टाइम पे कि यार दुनिया भर के मार्केट तो गिर रहे हैं, कोरोना फैल रहा है, तो हमारा मार्केट भी गिरना चाहिए।
हाँ।
मैं मार्केट को बताने की कोशिश कर रहा था कि उसे क्या करना चाहिए। तो मैं क्या करता था, वो ऊपर जाता था, थोड़ा सा जैसे मेरे को रिट्रेसमेंट का वो दिखता, मैं शॉर्ट कर दिया वहां पे, वो फिर ऊपर चला गया।
हम्म।
फिर मेरे को थोड़ा सा रिट्रेसमेंट का वो दिखता था, मैं उसे शॉर्ट कर देता था, वो फिर मेरा स्टॉप लॉस लेके ऊपर चला जाता था। तो हजार पॉइंट की रैली मेरी इस तरीके से मिस हुई, मैं शॉर्ट करता गया और मार्केट वन थाउजेंड पॉइंट लगातार ऊपर सीधी लकीर में चला गया।
ऊपर गई।
और मेरे को याद है, अ, मैं अपने दोस्त के साथ बैठा था, हम थर्टीन थाउजेंड उस टाइम पे निफ्टी की एक कॉल थी टेन रुपीज़ की। हम लोग वहाँ पे बायर और सेलर्स को देख रहे थे, तो हम लोग ऐसे डिस्कस कर रहे थे कि यार कौन लोग है, मतलब कोविड इतना फैल रहा है, दस रुपए में कौन ये कॉल खरीद रहा है। फिफ्टीन डेज बाद वो कॉल का rate one hundred and seventy rupees था, सेवनटीन टाइम्स वो कॉल बढ़ चुकी थी।
Fuck. Oh my goodness gracious, पंद्रह दिन के अंदर।
ये पंद्रह दिन के अंदर ये बुल रन जो है नवंबर में जो आया था, मतलब स्ट्रेट रैली जो गई थी और उसमें हम शॉर्ट कर रहे थे। तो ये एक बहुत बड़ी सीख है। अभी भी आ, लोग क्या कर रहे हैं कि मार्केट अगर नीचे जा रहा है तो लोग उसे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं उतनी चीज उतनी चीज़ खराब नहीं है, मार्केट को ऊपर आना चाहिए। तो सबसे बड़ा एक आ, सीख मेरे को ये मिली है कि मार्केट को कभी नहीं बताना कि उसे क्या करना है।
अब भगवान को थोड़ी बताना है दुनिया कैसे चलानी है।
हाँ, यही चीज़ है, मार्केट को उसके हिसाब से चलने दो, आपको मार्केट के हिसाब से चलना है। ये सबसे बड़ा एक पॉइंट है जो सीखने की ज़रूरत है सबको।
But then where in your journey, अपनी आपकी जर्नी में आप कब पॉइंट पे लगा कि प्राइस एक्शन का यूज़ करके प्रैक्टिकली आपको रिजल्ट दिखने शुरू हुए, और ऐसा क्या कर रहे थे आप, किस क्या सोर्सेज थे सीखने के, and how are your practical applications using those price action strategies?
Actually उस टाइम पे जब आ, मेरे को लॉस हुआ फिफ्टी थाउजेंड का, उसके बाद आ, मेरे को दोबारा से एक तो फंड की ज़रूरत थी उस टाइम पे, आ, के ट्रेडिंग के लिए फंड की ज़रूरत है, और मामा से मेरे मांग नहीं सकता था कि एक बार मैं पहले ही <laughs> फंड के लिए मांग चुका था।
Of course.
तो अब दिक्कत आई कि फंड कैसे इकट्ठा किया जाए।
Oh my God,
तो ये मैं आ, आ, इससे लोग रिलेट कर पाएंगे तो मैं ये चीज़ बता देता हूँ कि हर्षद मेहता की सीरीज में एक हर्षद मेहता का डायलॉग था, जब हर्षद मेहता भी ब्रोक हो जाता है मार्केट क्रैश में, उसका लॉस हो जाता है, तो वो कहता है कि लोगों को अगर दो पैसा कमा के देंगे तो अपने को भी कुछ पैसा मिलेगा।
बहुत। हम्म।
तो तब मैंने सोचा कि यार नॉलेज तो है अपने पास, कुछ चीज़ तो है जिसकी वजह से पैसा बनाया अपन ने भी, तो क्यों ना इस चीज़ को YouTube पे एक जो है वो इसको किया जाए।
हम्म।
क्योंकि YouTube के बारे में मेरे को पहले से पता था, YouTube पे कई मेरे दोस्त हैं जो यूट्यूबर्स थे, तो मैंने कहा चलो YouTube पे इस चीज़ को, नॉलेज को शेयर करना स्टार्ट करते हैं 2021 से।
लाया जाए। ओके। करेक्ट। हम्म।
तो देन मैंने 2021 में YouTube पे अपनी जर्नी जो है एक्चुअली स्टार्ट करी। और मैं सच बोलता हूँ उस टाइम पे YouTube पे मैं सिर्फ इस वजह से आया था कि मेरे पास फंड इकट्ठा हो जाए, क्योंकि मैं किसी से फंड और मांग नहीं सकता था, मांगने में मेरे को थोड़ी झिझक हो रही थी और अच्छा भी नहीं लगता आप मतलब <laughs> इस एज में आके अगर ट्रेडिंग के लिए वो भी मांगो, वो अगर मैं मांगता तो वो मना नहीं करते देने के लिए, लेकिन वही चीज़ है कि आप खुद कुछ करना चाहते हो अपने बलबूते पर।
फंडिंग। हम्म। मना नहीं करते।
तो देन मैंने YouTube पे स्टार्ट किया। फिर जब YouTube पे एनालिसिस करने से मैं बोलता हूँ कि बहुत लोग इस चीज़ को थोड़ा अंडर एस्टिमेट करते हैं कि कई लोग बोलते हैं कि सर मेरे को भी YouTube पे स्टार्ट करना है या कुछ इस चीज़ को करना है, तो मैं बोलूँगा कि देखिए YouTube पे एनालिसिस करने से एक चीज़ जो मेरी अच्छी हुई कि मैं पिछले दिन क्या एनालिसिस कर रहा हूँ और उस हिसाब से मार्केट ने क्या किया, वो जब आप को रिलेट करते हो ना तो आपका खुद की ट्रेडिंग बहुत इम्प्रूव होती है।
हम्म। एक्चुअली
वो चीज़ करने से मेरी खुद की जो ट्रेडिंग में इम्प्रूवमेंट आया है ज़बरदस्त, मैं बोलूँगा उससे मेरे को इम्प्रूवमेंट महसूस हुआ है, क्योंकि मैं पिछले दिन मैंने क्या बोला, मार्केट ने फिर उस हिसाब से क्या किया, वो चीज़ मैं देखने लगा जब, तब मेरे को समझ आया कि क्या मेरी गलतियाँ हो रही हैं, क्या मैं इस चीज़ को इम्प्रूव कर सकता हूँ और किस तरीके से इम्प्रूव कर सकता हूँ। और स्टडी मटेरियल की अगर आप बात पूछो तो आ, पहले तो हम लोग आ, सदर बाज़ार से दो चार बुक्स ले आए थे ट्रेडिंग को लेकर।
अच्छा, किताबों के साइड पे गए, मतलब किताब देखनी चाहिए।
हाँ जी, किताबों के साइड पे, क्योंकि यूट्यूब पे वीडियोस तो मिल जाती हैं, लेकिन वो क्या होता है ना, उतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करते हुए समझ नहीं हो पाता उस टाइम पे।
हम्म।
आजकल तो आपको पता है कंटेंट बहुत ज़्यादा आ गया यूट्यूब के ऊपर, हर तरीके की स्ट्रैटेजी और ऑडियो बुक्स आपको मिल जाती हैं, बट उस टाइम पे ऑडियो बुक्स उतनी अवेलेबल नहीं थी ट्रेडिंग को रिलेटेड।
करेक्ट। करके।
तो फिर मैंने सदर बाज़ार से दो चार बुक्स लेके आया, वहाँ से थोड़ा पढ़ने की स्टार्ट करी। पीडीएफ में एक मैं बोलूँगा एक बुक है जिसने मेरी प्राइस एक्शन पे बहुत अच्छी पकड़ बनाई है, वो A I Brooks price action trading.
Okay okay.
ये बुक आई थिंक ये बुक ने बहुत uh, मेरा चेंज किया। ए आई ब्रुक्स की जो बुक्स हैं उनकी तीन चार बुक्स हैं प्राइस एक्शन को लेकर, एक तो ट्रेंड फॉलोइंग को लेकर है, दूसरी रिवर्सल को लेकर है। तो वो बुक्स अगर आप पढ़ते हो तो आपका पूरा जो प्राइस को समझने का वो है वो पूरा चेंज हो जाता है। अब क्या होता है ना, बहुत सारे लोग सपोर्ट रेजिस्टेंसेस पे बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस को मानते हैं, बट सपोर्ट रेजिस्टेंस को डायनामिक वे में किस तरीके से यूज़ करना है वो अगर आप वो बुक्स पढ़ोगे तो आपका एक बहुत चीज़ें इम्प्रूव होंगी।
हम्म।
किस तरीके से आजकल क्या है ना, मार्केट में नॉलेज सब तरीके सब तरीके से आपको मिल जाती है, सपोर्ट रेजिस्टेंस, ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन, ये सब मिल जाता है। तो ऑपरेटर भी क्या कर रहा है आजकल, फेक ब्रेकआउट्स और फेक ब्रेकडाउन्स बहुत ज़्यादा आप देख रहे होगे मार्केट में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। मतलब आपको लगेगा कि ये तो ब्रेकआउट हो गया, देन सडनली वो पुल बैक आ जाता है और फिर लो टूट जाता है।
हाँ।
इस तरीके के बहुत इंस्टेंसेस आजकल हो रहे हैं। तो वो किस तरीके से आपको पकड़ने हैं, वो या तो आप बुक्स पढ़ लीजिए या तो आप मार्केट को फीस दे दीजिए थोड़ी सी फीस तो आपको भरनी पड़ेगी।
देनी पड़ेगी।
दो चीज़ें तो इनमें से एक चीज़ तो आपको करनी पड़ेगी, या तो बुक्स का खर्चा कर लो या सीखने का खर्चा कर लो। खर्चा तो लेकिन मार्केट में आपको करना पड़ेगा एक, एक तरीके से।
बट ये ये जो किताबें थी प्राइस एक्शन की, क्या एंड टू एंड किताबें पढ़ी, मतलब क्या फोकस किस तरह से लगाया कि यार ये इतनी किताबें तो अपने पढ़ाई में नहीं पढ़ी होंगी अच्छे से जितनी ये पढ़ी होगी।
ये चीज़ तो है सर। हाँ जी। हाँ जी <laughs> बिल्कुल आपने सही पॉइंट कहा कि पढ़ाई में मैंने उतनी बुक्स नहीं पढ़ी होंगी जितना ट्रेडिंग को रिलेटेड मैंने ये तीन चार बुक्स पढ़ी हैं।
ओके।
और पूरा पूरा दिन ऐसा निकल जाता था कि बस या तो ट्रेड में चार्ट देख रहे हैं या वो बुक पढ़ रहे हैं, और सोने का कोई ठिकाना नहीं होता।
वाह।
आपको बस पूरे दिन ये है कि जो बुक में लिखा हुआ है फिर आप चार्ट पे अप्लाई करके देख रहे हो वो चीज़ वर्क कर रही है नहीं कर रही। तो ये जब तीन चार महीने मैंने करा उसके बाद आप बोल सकते हो आ, मेरा ब्रेकआउट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन मिड से स्टार्ट हुआ।
ओके।
आ, और वहाँ से मेरे को आई थिंक फर्स्ट टाइम मैंने seven lakh in a month profit बनाया था। आ, वो मेरा बेस्ट मंथ था उस टाइम पे।
वाह।
मतलब
और ये कैपिटल कहाँ से आया था? <laughs> सात लाख तक पहुँचने।
कैपिटल आया था यूट्यूब से।
क्या बात है।
एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना था डाउ जोन्स में, उसका मैंने एक ब्रेकडाउन पॉइंट डिस्कस किया था अपनी एक वीडियो में, और मैंने बोला था कि अगर कल ये लेवल टूटता है तो हमारे मार्केट में भी इस टाइप से एक ब्लड बाथ आ सकता है। और वो भगवान की कृपा थी या जो भी था, नेक्स्ट डे नेक्स्ट डे निफ्टी 400 पॉइंट नीचे, बैंक निफ्टी 1500 पॉइंट नीचे, और मेरा वो वीडियो वायरल हो गया कि स...
मार्केट की कृपा से। सुपर।
और नीचे कमेंट आ रहा है कि भाई Sanchit भाई ने बोला था तो इस वजह से मार्केट नीचे गिर गया। तो ये चीज हुई थी सर, जो मेरा पहला वीडियो ब्रेकआउट वीडियो जिसे आप बोलते हो।
कितने वीडियो लगे इस वीडियो तक पहुंचने के लिए?
ये मेरे को सर, मैं जनवरी से मैं बना रहा था तो ये मेरा वीडियो आई थिंक मई के टाइम में मतलब पाँच चार से पाँच महीने तक रिस्पॉन्स नहीं था।
पाँच।
आ, मेरे को नहीं मिल रहा था रिस्पॉन्स उस तरीके का। कुछ कुछ वीडियोस वायरल हो जाती थी लेकिन जो एक कंसिस्टेंट व्यूअर आपको चाहिए होता है कि मतलब एक वीडियो पे तो आपके दस हज़ार व्यूज़ आ रहे हैं एक पे आपका कोई देख ही नहीं रहा। लेकिन जो कंसिस्टेंट एक बेस बनता है कि हाँ भाई रोज मेरा एनालिसिस कोई देख रहा है लोग मतलब लोगों को पसंद आ रहा है वो उस वीडियो के बाद हुआ।
ओके, मतलब तीन चार पाँच महीने की पढ़ाई की तपस्या किताबों की, और पाँच चार महीने का लगातार यूट्यूब पे कंटेंट डालना, अपनी वीडियोस डालना, इतनी मेहनत, दिस इज़ बेयर मिनिमम, इससे कम मतलब इससे ज़्यादा ही लगती है ज़्यादातर लोगों को। बट उन लोगों का क्या है Sanchit, जिसमें तुम भी थे शायद एक दिन किसी दिन, कि यार हो जाएगा यार, निकाल लेंगे प्रॉफिट, हफ्ते दस दिन में कर लेंगे, समझ जाएंगे, कोई ज़रूरत नहीं है सीखने की। उन लोगों के लिए क्या माइंडसेट चेंज चाहिए?
एक्चुअली में आ, लोग ये सोचते हैं कि सीखने में टाइम देने से बेहतर है हम लोग लोग आजकल भी मेरे पास भी क्वेश्चन आते हैं काफ़ी सारे कि Sanchit भाई हमें ये बताओ हमें ट्रेडिंग सीखनी है लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं है।
हाँ, करेक्ट।
मतलब सीखनी है लेकिन टाइम नहीं है।
बहुत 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 ये रेलेवेंट आंसर आता है उनका, जो कि इररेलेवेंट है।
हाँ।
<laughs>
तो मतलब ये चीज़ मेरे को सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग लगती है। आप किसी भी फील्ड में जाते हो, कोई स्पोर्ट्समैन भी अगर आप बनते हो तो उसमें पंद्रह बीस साल की तपस्या लगती है स्पोर्ट्समैन बनने में।
हम्म।
आप किसी डॉक्टर की फील्ड में जाते हो, इंजीनियर की फील्ड में जाते हो, आपके चार पाँच साल पूरे लगते हैं। लेकिन इस बिजनेस में जो सबसे डिफिकल्ट चीज़ है, मैं बोलता हूँ ट्रेडिंग में पैसा बनाना तो आसान है, लेकिन सबसे मुश्किल आसान पैसा है ट्रेडिंग का।
हम्म।
ये चीज़ आपको आ, समझनी होगी। और लोग इसको समझते हैं कि नहीं यार वो बना रहा है, उसने इतनी मेहनत नहीं करी होगी, या फिर आ, किसी फ्रेंड का एग्जाम्पल देते हैं कि उसने तो दो महीने में इतना पैसा बना लिया, मैं क्यों नहीं बना पाया।
हाँ,
अब मैं बोलता हूँ कि देखो बिगिनर लक सबके साथ काम करता है। कई लोगों को मैंने भी देखा है एक महीने ट्रेडिंग में आते हैं, एक लाख से उनका पाँच लाख बन जाता है। लेकिन अगर जो बंदा लक के साथ आया ना सर, वो अगर दो महीने दस लाख रुपए बना भी लेगा, अगले तीन महीने में वो सारा कैपिटल अपना साफ भी कर जाएगा, वो वहीं का वहीं आ जाएगा अगर वो लक के साथ चल रहा है तो।
उड़ा देगा। हम्म।
तो मैं ये बोलता हूँ अगर आप टाइम नहीं दे सकते तो प्लीज़ इस फील्ड में मत आइए, ये बहुत डिफिकल्ट फील्ड है, ये आपको मेंटली इतना एग्जॉस्ट कर देगी, आ, मतलब मेंटली इतना निचोड़ देगी आपको कि मतलब आप एनालिसिस भी सही कर रहे हो, आप अपना ट्रेड भी सही ले रहे हो, आप सारी चीज़ें सही कर रहे हो, उसके बाद भी आपको लॉस हो सकता है इस फील्ड में, चाहे वो ऑपरेटर का कोई गेम हो या फिर आ, कोई न्यूज़ की वजह से मार्केट गिर गया, न्यूज़ की वजह से मार्केट भग गया, तो ये चीज़ें आपको आ, जो है इस फील्ड में झेलनी पड़ेगी।
हम्म।
तो टाइम तो इसमें देना पड़ेगा सर, बिना टाइम के नहीं हो सकता इस चीज़ में, बिल्कुल भी नहीं हो सकता।
यार अपन कोई भी फील्ड उठा लें, अगर आप इंजीनियर हो, आप अगर एमबीए करके किसी अच्छी कंसल्टेंट की जॉब में लगे हो, आपका, आपकी डेली रूटीन में आपके लिए बुरा दिन क्या है? आपका कोड नहीं चला, आपकी ऐप नहीं चली, आपने जो स्ट्रेटजी बताई थी या जो आपकी मीटिंग थी वो अच्छे से दे नहीं पाए आप, ये बुरा दिन है आपका। इससे आप डिप्रेशन में नहीं आओगे, टेंशन में आओगे, डिप्रेशन में नहीं आओगे। एक trader के लिए बुरा दिन क्या है कि उसके कोई बड़ा लॉस हो जाए। वो बड़ा लॉस इतना होता है कि वो बंदा सीधा डिप्रेशन में ही जाता है और वो उधर से निकल के वापस आना अगले दिन वो फ्रेश माइंड से नहीं आ सकता है। अगले दिन उसके पास टेंशन यही होएगी कि यार कल मैं इतना करके आया हूँ, आज मुझे कुछ करना है या वापस निकालना है या हल्का सा वापस निकालना है, न्यूट्रल होके खेलना है, नुकसान नहीं होने देना एटलीस्ट, कुछ ना कुछ माइंडसेट के साथ। तो एक trader का जो वर्स्ट डे है या बुरा दिन है, वर्स्ट डे नहीं, bad day is much worse, much much worse than any other profession. तो उसके लिए तो मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी ना। उसके लिए आपके पास आर्मरी, उसके पास आपके लिए जो हथियार हैं वो ज़्यादा तगड़े होने चाहिए। और हथियार कैसे पहने होंगे, लेके कैसे आओगे हथियार, सीख के।
एक चीज़ और अ, मैं यहाँ पे पॉइंट ऐड करूँगा कि अ, जैसे आपने और प्रोफेशंस की बात करी, लोग इस चीज़ को नहीं समझते। ट्रेडिंग में एक्चुअली क्या होता है ना, लोगों को चाहिए कि भाई मेरे को ये बता, भी मेरे पास क्वेश्चन आते हैं, भाई मेरे को बताओ मैं एक महीने में एक लाख रुपए कैसे बनाऊँ ट्रेडिंग से।
हम्म। <laughs>
और उनको अगर मैं बोलूं कि आपको एक साल तक सीखना पड़ेगा, एक साल तक पेपर ट्रेड करना पड़ेगा, या फिर एक साल तक एक लॉट से करना पड़ेगा, दिन का पाँच सौ रुपये बना के देखो, दिन का हजार रुपये बना के देखो, तो कहेंगे नहीं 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 इतना टाइम नहीं है मेरे पास, मेरे को तो दो महीने तीन महीने में अ, सिखा दो आप, या फिर मेरे अकाउंट में आप ट्रेड करके मेरा कैपिटल ग्रो करके दे दो, आप इतना परसेंटेज रख लेना और अ, और बाकी अ, मैं रख लूँगा, सर प्लीज़ मेरी इतनी सी हेल्प कर दो।
अच्छा।
तो फिर मैं यही बोलता हूँ, देखो इंजीनियर कोई जॉब करता है या एमबीए कोई जॉब करता है, बारह घंटे प्राइवेट फर्म्स में आपको पता है वर्कलोड कितना ज़बरदस्त रहता है, बारह घंटे चौदह घंटे काम वहाँ पे करता है, उसके बाद जाके उसको पचास हज़ार एक लाख सैलरी मिलती है।
हम्म।
आप इस फील्ड में आ रहे हो, आपको चाहिए कि बस आप बीस दिन काम करो, बीस दिन में से ट्रेड करना है आपको छः घंटे, उसमें आपको मह- मतलब आपको महीने के एक लाख में सेटिस्फैक्शन नहीं है, आपको दिन का एक लाख चाहिए।
हाँ।
ये जो ग्रीड है ना, ये ग्रीड जब तक नहीं जाएगी तब तक इस चीज में आप अ, जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। ये एक बहुत बड़ी अ, मतलब वीकनेस है लोगों की।
यार इस टॉपिक पे अपन बात कर रहे हैं ना, मेरे दिमाग में कुछ और पॉइंट भी आ रहा है। अभी क्या है जनरली के अगेन किसी और प्रोफेशन में होते हैं ना अपन, तो अपना अपना एम्बिशन क्या होता है, मेरे को एक अच्छा इंजीनियर बनना है, मेरे को एक अच्छा डॉक्टर बनना है, मेरे को अच्छा लॉयर बनना है।
हम्म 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 हम्म,
क्या हम ये कहते हैं कि मुझे एक अच्छा trader बनना है? हम कहते हैं प्रॉफिट लाओ।
नहीं, प्रॉफिट करना है, हाँ।
<laughs> ये तो चेंज करो, यही तो चेंज करना है। If you are a better trader then पैसा will follow ना।
बहुत बड़ी चीज।
Anyway let's come back to you. तो ये अ, सीख गए, तपस्या भी कर ली, यूट्यूब से पैसा भी आ गया और सात लाख रुपए का प्रॉफिट भी कमा लिया। कांग्रेट्स ऑन that कि आपने उस दिन उस उस टाइम पे एक कितना कॉन्फिडेंस मिला होगा एक trader को कि उसकी सीखी हुई बातों से जब उसने ट्रेडिंग की तो प्रॉफिट बनता है। उसके बाद आप what was your perspective towards trading, अब मैं कैसे देखूंगा, अब मैंने प्रॉफिट कमा लिया है, now I know how to play the game.
Uh, उसके बाद uh, जब मैं थोड़ा आगे बढ़ा, उस उस फेज से आगे बढ़ा, सात लाख प्रॉफिट मेरा जो उस वक्त उस वक्त का बेस्ट मंथ था।
Hmm
देन उसके बाद uh, थोड़े मेरे को जब वो होता है ना, जैसे मैं बोलता हूँ लाइफ में भी जैसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है, ट्रेडिंग की जर्नी में भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है। तो सात लाख प्रॉफिट के बाद एक्चुअली फिर मेरे को एक लॉस हुआ, मेरे कैपिटल के ऊपर डेंट पड़ा लगभग ढाई लाख रुपए का।
ओके.
तो ढाई लाख का मेरे को डेंट पड़ा, वो भी इस वजह से क्योंकि मैं थोड़ा ग्रीड में आ गया था। मैं खुद बोलता हूँ, मेरी अगर मेरे से कोई पूछे कि Sanchit भाई आपकी वीकनेस क्या है, तो मैं ये नहीं बोलूंगा फियर मेरा वीकनेस है, क्योंकि डर मेरे को लगता नहीं है ट्रेड लेते हुए। अगर एग्रेसिव ट्रेड भी मैं लेना चाहूँ तो मैं ले सकता हूँ, लेकिन ग्रीड मेरा एक वीकनेस पॉइंट है जिसके ऊपर मैं आज भी काम कर रहा हूँ। अगर मैं ये बोल दूं कि मेरा ग्रीड बिल्कुल खत्म हो गया तो मैं झूठ बोल रहा हूँ, ये चीज़ समझनी होगी।
कोई बड़ा trader भी नहीं बोल सकता ये बात तो,
नहीं बोल सकता ये चीज़ कि ग्रीड खत्म हो गया, क्योंकि ग्रीड आपका रहता है, इसी वजह से आप इस फील्ड में हो।
कितना ही बड़ा क्यों ना हो। हम्म
थोड़ा बहुत तो ग्रीड आपको चाहिए ही होता है ट्रेडिंग में, अगर आपको विनर्स को होल्ड करना है तो।
करेक्ट।
लेकिन वो चीज़ कई बार मेरे को बैकफायर कर रही थी, तो उसका मैंने एक सॉल्यूशन निकाला कि बहुत लोग डेली का लॉस का टारगेट रखते हैं, मैंने डेली का प्रॉफिट का टारगेट रखना स्टार्ट किया। अ, जैसे अगर मेरा डेली का लॉस का टारगेट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड या फिफ्टी थाउजेंड, तो डेली का मेरा प्रॉफिट का टारगेट भी वन इस टू टू का होगा।
ओके।
जैसे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अगर मैं लॉस कर रहा हूँ तो उसके बदले मैं फिफ्टी थाउजेंड प्रॉफिट जो है वो करूँगा। फिफ्टी थाउजेंड प्रॉफिट हुआ, सिस्टम बंद। किल स्विच, आज आजकल तो आपको बहुत अच्छा जीरोधा में ऑप्शन मिल जाता है किल स्विच का।
हम्म
किल स्विच आपने दबा दिया, आपने अकाउंट बंद कर दिया और ये चीज़ करना। अब इस चीज़ पे बोलना तो मैं बोलूंगा बहुत आसान है। शुरू में मेरे को भी लगा यार मैं कर लूंगा, तीन चार दिन करा, चौथे दिन क्या हुआ, जब मैंने फोर्थ डे करा ये चीज, उसके बाद मार्केट में बैंक निफ्टी वन थाउजेंड पॉइंट ऊपर और एक्सपायरी माइनस वन डे था उस दिन, वेडनेसडे का डे था, और मेरे सामने जो मेरी कॉल थी वो फाइव टाइम्स हो गई और मैं एक लाख पे बंद करके बैठ गया।
हाय हाय हाय।
उसके बाद मेरे को साइकोलॉजिकली प्रेशर पड़ा कि नहीं यार ये बहुत मतलब मैंने गलती कर दी, अगर मैं आज होल्ड कर लेता तो मेरे को प्रॉफिट आज बहुत तगड़ा हो जाता।
What do you think about कि एक अच्छा trader वो होता है जिसको लॉस खाना आता है, इस पे क्या, what do you think about it?
India में या फिर कहीं भी आप चले जाओ, मतलब मैं बाहर के ट्रेडर्स की भी अगर बायोग्राफी वगैरह पढ़ता हूँ, उनका एक पॉइंट रहता है कि लॉस को काटना एक सबसे बड़ी आर्ट है।
अगर आप ट्रेडिंग के फील्ड में लॉस को देख के इमोशन ऐड करने लगोगे ना लॉस को लेकर, मतलब या तो आप दुखी होने लगोगे लॉस से, या फिर आप मार्केट से रिवेंज लेने की कोशिश करोगे कि नहीं यार मेरा एनालिसिस तो गलत हो नहीं सकता, या फिर आ, मैं कैसे गलत हो सकता हूँ।
हाँ।
जब इमोशंस आप ऐड करने लगोगे इस फील्ड में, आ, मैं बोलता हूँ आपको बहुत ब्रूटल होना पड़ता है अपने लॉसेस को काटने के लिए। बिल्कुल भी इमोशंस को अगर आप लाओगे बीच में तो बहुत दिक्कत होगी आपको। और सक्सेसफुल trader वही है जिसने अपना लॉस जल्दी काटा है, क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं कि Sanchit भाई ये बताओ कि कोई ऐसी स्ट्रेटेजी बता दो हमें कि रोज प्रॉफिट हो जाए। मैं कहता हूँ यार रोज प्रॉफिट मेरे को नहीं होता, मैं तुम्हें कैसे रोज प्रॉफिट करवाऊंगा। तो रोज प्रॉफिट तो हो ही नहीं सकता इस फील्ड में। कोई अगर आपको ये बोल रहा है कि मैं रोज प्रॉफिट करता हूँ तो वो आ, मेरे हिसाब से तो वो सच नहीं बोल रहा है, वो झूठ बोल रहा है। रोज प्रॉफिट करना बहुत डिफिकल्ट है। अगर कोई कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, बट मेरे लिए पर्सनली रोज प्रॉफिट करना इज इम्पॉसिबल। मैं क्या करता हूँ सर कि जिस दिन लॉस हो रहा है उस दिन लॉस कम हो, जिस दिन प्रॉफिट हो रहा है उस दिन प्रॉफिट ज्यादा हो, बस ये अनुपात आपको एक बैठा के रखना पड़ता है अपनी ट्रेडिंग में, तो आप मंथली प्रॉफिटेबल निकाल लोगे अपना।
यार ये आई एग्री विद यू, ये तो सबसे बड़ा सफ़ेद झूठ है दुनिया का, सबसे बड़ा टॉप नंबर का कि मैं रोज़ प्रॉफिट करता हूँ। ये तो clearly it is not a fact. But the answer to this point के um, जब मेरा लॉस हो तो मैं लिमिटेड रखूँ, ये अच्छी बात है, बट और जब मेरा प्रॉफिट हो तो वो उतना हो कि मैं रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को लेके चल रहा हूँ, या मैं इसको ऑब्जेक्टिवली लेके चल रहा हूँ या इसको सब्जेक्टिवली लेके चल रहा हूँ। बट जनरली लोग एक रूल लगाते हैं इसके ऊपर भी, हर एक का अपना अपना होता है और डिपेंडिंग ऑन उसका ट्रेडिंग सेगमेंट कौन सा है, एफ एन ओ में कर रहा है तो अलग है, इंट्राडे मार रहा है तो अलग है। But how do you manage this in अलग अलग फॉर्मेट ऑफ ट्रेडिंग पे? अगर हम थोड़ा प्रैक्टिकल बात करें कि अगर आप इंट्राडे कर रहे हो, स्कैल्पिंग कर रहे हो, अगर आप एफ एंड ओ में हो, how do you manage risk reward?
तो सर इसमें अगर आप देखो तो रिस्क रिवॉर्ड मैं जनरली जो प्रेफर करता हूँ वन इस टू टू, तो एक बिल्कुल सिंपल लॉजिक है आपका कि अगर पच्चीस हज़ार आपका लॉस हो रहा है तो पचास हज़ार आपका जो है वो प्रॉफिट होना चाहिए, इतना आप हमेशा रखते हो। लेकिन वही बात है ना, ये चीज़ बोलने में बहुत आसान है कि अपना लॉस लिमिट में रखो और जिस दिन लॉस हो रहा है उस दिन लिमिट में रखो, क्योंकि मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, जब आपका लॉस होता है ना आपका माइंड बिल्कुल हिल जाता है, साइकोलॉजी आपकी ख़राब हो जाती है।
हम्म हाँ।
आप या तो आवेश में आ जाते हो थोड़ा कि मेरे को आज के दिन ही लॉस रिकवर करना है। एक सबसे बड़ी एक जो दिक्कत की बात है रिटेल्स की कि उनको जिस दिन लॉस हुआ है ना उसी दिन उस लॉस को रिकवर करने की बहुत ज़्यादा वो रहती है।
मैं पर्सनली अपना अपना तरीका बताता हूँ कि जिस दिन मेरे को लॉस होता है, मान लीजिए मेरे को आ, आज के दिन मैंने ट्रेड करा और मेरे को पच्चीस हज़ार पचास हज़ार का लॉस हो गया, उस दिन मैं दोबारा ट्रेड नहीं करता हूँ। ये मैं अवॉइड करता हूँ ट्रेड करना, क्योंकि मैं अपना अपने हिसाब से बताऊँ तो मेरी साइकोलॉजी अगर लॉस हो जाता है मेरे फर्स्ट ट्रेड में या सेकंड ट्रेड में, दो ट्रेड मैं मिनिमम रखता हूँ अपने, तो अगर फर्स्ट और सेकंड ट्रेड में मेरे को लॉस हो गया पच्चीस पच्चीस हज़ार का दो लॉस हो गए, तो उसके बाद हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी से बोल रहा हूँ कि अगर मैं तीसरा ट्रेड करूंगा तो उसमें भी मेरे को लॉस होगा, क्योंकि ये चीज़ मैंने खुद एक्सपीरियंस करके देखी है। तो इसलिए मैं अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करता हूँ कि मैं उस दिन ट्रेड ना करूँ जिस दिन मेरे को लॉस हो चुके हैं। अवॉइड करूँ, ट्रेड बंद करो यार, आराम से कोई बुक पढ़ो, नेटफ्लिक्स पे सीरीज देखो। आपके पास, आप trader हो, आपके पास इतना टाइम है, अगर आप full time trader हो या फिर पार्ट टाइम trader हो तो अपना जो दूसरा काम है उसके ऊपर फोकस करो। लेकिन पूरे दिन आप ये सोचोगे कि नहीं यार सुबह लॉस हो गया तो दिन में कोई अच्छा मूव आएगा उसको पकड़ के अपने लॉस को रिकवर कर लूंगा, वो फिर आपकी साइकोलॉजी के ऊपर इफेक्ट करेगा, जो मेरे साथ होता था। कई बार ऐसे भी होता था, जैसे मैं बोलता हूँ कई दिन सुबह लॉस हो गया, दिन में प्रॉफिट हो जाता था और वो दिन मेरा प्रॉफिटेबल निकल जाता था। लेकिन जब मैंने एवरेज आउट करके देखा कि इस चीज़ से मेरे को फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, तो मंथ ओवर मंथ बेसिस पे मेरे को पता चला कि नहीं यार, जिस दिन मेरे को लॉस हो रहा है उस दिन मैं अगर दोबारा से ओवर ट्रेड कर रहा हूँ, लॉस को रिकवर करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वो मेरे को ज़्यादा बड़े लॉसेस दे रहे हैं रादर देन मैं अगर उस दिन ट्रेड ना करूँ तो।
हम्म। मतलब यार I think जो ओवर ट्रेडिंग या रिवेंज ट्रेडिंग के चक्कर में पड़ जाते हैं अपन के यार निकाल लें पैसा वापस, पीएनएल वही ट्रेड ख़राब करते हैं महीने की। अगर वो ट्रेड निकाल देना अपन तो I think अपना पीएनएल काफ़ी अच्छे शेप में हो सकता है रिलेटिवली। बट यार जब एक बंदे का लॉस हो जाता है इन your earlier day, जब आप सीख रहे थे इस चीज़ को कि मुझे नहीं करना है, उस फेज़ में अगर आप सोचो तो आपका लॉस हो गया और आप रिकवर नहीं कर पाए let's say, उस रात को नींद नहीं आती होगी ना?
नहीं, बिल्कुल नहीं। और वो चीज़ एक तो क्या होता है ना, लॉसेज में दो चीज़ें होती हैं। एक तो लॉसेज में क्या होता है, आपने सब कुछ सही किया उसके बाद भी आपको लॉस हो गया, वो चीज़ तो आप फिर भी बोल देते हो कि नहीं यार मार्केट ऐसा था, कोई न्यूज़ आ गई, वो चीज़ तो आपके माइंड से निकल जाती है।
हम्म।
लेकिन जब ये फील्ड में इसीलिए बोलता हूँ कि सबसे डिफिकल्ट है मेंटली आपके लिए सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट है, आप अपने आप को कोसना स्टार्ट कर देते हो कि नहीं यार मेरी गलती की वजह से मेरे को लॉस हुआ, मैं अगर ये कर लेता तो मेरे को लॉस नहीं होता। तो ये आपके जो है माइंडसेट को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करती है। आपको नींद नहीं आती, दो तीन दिन तक आप सोचते रहते हो कि काश उस दिन मैंने अगर ये गलती ना करी होती।
और अगर ये गलती से फ्राइडे हो तो <laughs>
<laughs> बस दो दिन आपका सैटरडे संडे पूरा वीकेंड खराब।
एक्चुअली
ये तो बहुत बड़ी दिक्कत है सर, ये चीज़ तो स्टार्टिंग के फेज में मेरे को भी मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी इस चीज़ से लेकर, और मैं जानता हूँ आज भी मेरे कई दोस्त हैं जो ट्रेडिंग सीख रहे हैं, जर्नी में स्टार्टिंग में है, लॉस हो जाता है तो उस चीज़ को पचाना बहुत मुश्किल होता है।
हम्म।
आ, कि लॉस से सीख के, कि मतलब लोग लॉस से सीखने की बजाय उस लॉस को अपने माइंड में बैठा लेते हैं कि नहीं यार लॉस हुआ था तो मेरे को अब जल्दी से मार्केट ओपन करो, मेरे को तो भाई लॉस रिकवर करना है। हमेशा वो लॉस रिकवरी की चीज़ में लगे रहते हैं, तो उनसे उनके जो आगे वाले ट्रेड होते हैं वो भी और इफेक्ट हो जाते हैं,
इमोशन आ गया ना प्ले में,
इमोशनल आ जाते हैं।
ओके फेयर। तो बट then you made, आपने एक रूल बना लिया कि मैं करूँगा ही नहीं और उससे स्टिक हो गए, मतलब ऐसे स्विच था कोई एकदम से चेंज हो गए या एक एक प्रोसेस थी ये?
नहीं नहीं नहीं, प्रोसेस फॉलो करना पड़ा। स्टार्टिंग में तो बहुत डिफिकल्ट हुआ, uh, क्योंकि एक तो क्या है ना, मैं फुल टाइम ट्रेडिंग में आ गया था उस टाइम पे, और uh, अपने जो सब्सक्राइबर्स थे उनको भी अपडेट देता रहता था पूरे दिन, क्योंकि चार्ट देख रहा हूँ तो उनको अपडेट देता रहता था।
हम्म।
तो स्टार्टिंग में इतना डिफिकल्ट होता था कि मतलब कई बार तो क्या होता था, मैं बोलता था कि मेरी जो सिम कोई ले जाओ मेरे से, मतलब ये वाली सिम जिससे मैं लॉग इन कर रहा हूँ, ये सिम कोई मतलब मेरे से ले लो ताकि मैं आराम से रह पाऊँ। मतलब इतनी वो चुल होती है ट्रेड करने की, वो जो लगती है उसके बाद आप कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन वही है, धीरे धीरे अगर आप इस चीज़ के ऊपर काम करोगे, मतलब थोड़ा रिड्यूस करो, ये नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि कल से आप जाओ और एकदम से आपने सोच लिया कि बस मेरे को अब ट्रेड नहीं करना तो आप ऐसा हो जाएगा। अगर आप ओवर ट्रेड करते हो, पांच ट्रेड आप ज़्यादा करते हो, तो आप धीरे धीरे एक एक ट्रेड कट करना स्टार्ट करो और उस चीज़ को आप देखो कि आपके पीएनएल पे वो चीज़ कितना पॉजिटिव इंपैक्ट डाल रही है।
करेक्ट,
क्योंकि मेन चीज़ हम ट्रेड किस लिए कर रहे हैं, हम ट्रेड मज़े के लिए तो कर नहीं रहे हैं। यहाँ पे कई लोग बोलते हैं कि मैं सिर्फ इंजॉयमेंट के लिए ट्रेड करता हूँ, तो भाई आप मत करो ट्रेड, इंजॉयमेंट के लिए कोई यहाँ पे ट्रेड नहीं कर रहा, सब पैसा बनाने के लिए ट्रेड कर रहे हैं।
ऑब्वियसली।
तो पीएनएल पे अगर आप देखोगे ना, ओवर ट्रेडिंग को कम करते हुए अगर आप एक एक ट्रेड कम लेना स्टार्ट करो, अगर आप दिन के दस ट्रेड लेते हो, दिन के आठ ट्रेड लो, दिन के पांच ट्रेड लेते हो, दिन के तीन ट्रेड लो, और उसके बाद आप खुद देखोगे कम ट्रेड लेने से आपका जो पीएनएल है उस पर कितना बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट जो है वो मंथ एंड में आपको पड़ता हुआ दिखाई देगा।
आपने मेडिटेशन के बारे में बोला था कि मैं अपने आपको ना I am trying to get myself fixed, खुद की पर्सनैलिटी को चेंज करने के लिए, जो कि मेरे को ट्रेडिंग में भी हेल्प करेगा। तो वो वो प्रोसेस क्या था?
शुरू में तो एक्चुअली क्या है, यंग एज में होते हैं ज़्यादातर लोगों को मेडिटेशन या फिर इन चीज़ों के बारे में अगर वो घर वाले बोलते भी हैं तो ज़्यादा कुछ इम्पैक्ट नहीं पड़ता है कि नहीं यार ये कुछ नहीं है, ज़्यादा कुछ असर नहीं होगा इन चीज़ों से।
हम्म। हम्म।
या मतलब मेरे को भी ऐसा लगता था कि अगर मैं दो मिनट शांति से बैठ जाऊंगा तो इससे मेरी ट्रेडिंग क्या इम्प्रूव हो जाएगी, ये चीज़ माइंड में आती थी।
हम्म।
लेकिन फिर जब ओवर ट्रेडिंग एक कंसर्न बनने लगा, वो पीएनएल पे थोड़ा बहुत डेंट डालने लगा, तब मेरे को लगा कि नहीं यार अगर ओवर ट्रेडिंग से छुटकारा पाना है तो कुछ तरीके तो आजमाने पड़ेंगे, कुछ चीज़ें तो करके देखनी पड़ेंगी।
तो फिर देन मैं मेडिटेशन करना सुबह के मतलब सुबह उठते ही सबसे पहले आधे घंटे के लिए बिल्कुल शांति से मैं बैठ जाता हूँ और फोकस करने की कोशिश करता हूँ अपने माइंड को एकाग्र करने की कोशिश करता हूँ। उससे क्या है कि ट्रेडिंग में, क्योंकि सब ट्रेडिंग में काम क्या होता है ना सर, आपको बहुत क्विक डिसीजन लेने पड़ते हैं ट्रेड करते हुए। तो जब तक आपका माइंड शांत नहीं है, आपका माइंड फोकस नहीं है उस चीज़ के ऊपर, तो वो क्विक डिसीजन लेने में गलती करेगा। अगर आपके माइंड में दस चीज़ें चल रही हैं, दस चीज़ों के बारे में आप सोच रहे हो, तो साथ में आप ट्रेड भी कर रहे हो, तो गलतियां होने का सबसे ज़्यादा मौका, सबसे ज़्यादा चांस आपका वहीं होगा।
करेक्ट। हम्म।
तो इसलिए मैंने कहा चलो करके देखते हैं। तो एक हफ्ता मैंने करके देखा, उसके बाद मेरे को अपनी ट्रेडिंग में थोड़ा इम्प्रूवमेंट, मैं बोलता हूँ एक हफ्ते बाद से दिखना स्टार्ट हो गया। और जब मेरे को दिखना स्टार्ट हुआ तो उसके बाद वो बोलते हैं ना, जब कुछ आपने चीज़ करी, पॉजिटिव इम्पैक्ट आया, तो उसके बाद तो फिर आप करने ही लगते हो, वो सारी चीज़ें, प्रोसेस को फॉलो करना ही पड़ता है फिर आप।
हम्म। बाद तो you you kept on doing it. अभी भी करते हो?
हाँ जी, हाँ जी,
अभी अभी ये डेली रूटीन का पार्ट बन गया है
डेली रूटीन का पार्ट बन गया है मेरा। आ, उसके बिना फिर अब तो ये लगता है कि अगर वो ना करो तो फिर थोड़ा माइंड ही डिस्टर्ब हो जाता है। इस तरीके का मेरा रूटीन में वो इतना जुड़ गया है।
क्या? What is your routine like? अगर full time trader की बात करें इन योर केस, कैसे मतलब दिन शुरू हुआ and how did it end? पूरा ट्रेडिंग कैसे चलता है उसमें?
अभी तो एक्चुअली क्या होता है, सुबह अगर मैं अ, पाँच बजे उठता हूँ अ, उस हाँ जी, क्योंकि नींद एक तो बहुत मेरे को कम आती है।
वाओ, रियली?
मैं पर्सनली अगर आपको बताऊं तो नींद बहुत कम आती है मेरे को, क्योंकि पूरे दिन माइंड में वीक मंडे टू फ्राइडे तो सिर्फ यही चल रहा होता है। सुबह चल रहा होता है निफ्टी, बैंक निफ्टी क्या करेगा, शाम को चल रहा होता है कि यूएस मार्केट आज शाम को क्या करने वाला है।
हम्म।
तो वो सब देखने में ही पूरा दिन मेरा निकल जाता है। तो सुबह पाँच बजे मैं उठ जाता हूँ, यूएस मेरे को ये रहता है कि यूएस फ्यूचर्स सबसे पहले उठ के देखना है कि क्या चल रहा है वहाँ पे। उसके बाद अपना मेडिटेशन वगैरह किया, फ्रेश वगैरह हो गए। उसके बाद अपने आ जाते हैं सात बजे से वर्ल्ड मार्केट को ट्रैक करने के लिए कि आज का प्लान क्या है। सबसे पहले वो तैयारी कर लेते हैं हम लोग, एक घंटे में वो तैयारी कर लेता हूँ। उसके बाद मेरा क्या होता है, सबका अपना अपना एक रूटीन होता है।
हाँ, तरीका होता है।
तो मार्केट से आधा घंटा पहले मैं कान में हेडफोन लगा के सिर्फ म्यूजिक सुनता हूँ आधे घंटे के लिए सिर्फ।
रोज ये करना ही करना है।
हाँ, मतलब अपने आप को फोकस करने के लिए मैं म्यूजिक सुनता हूँ और वॉक करता हूँ आधे घंटे तक और म्यूजिक सुनता हूँ अपने आप को फोकस करने के लिए कि जिससे माइंड बिल्कुल फोकस हो जाता है।
क्या बात है।
मेरे लिए ये चीज़ वर्क करती है, ये मेरे को पसंद है, तो ये चीज़ मैं करता हूँ।
म्यूजिक भी कोई फिक्स है या कुछ भी मतलब रैंडम?
नहीं, म्यूजिक फिक्स नहीं है जो मतलब प्लेलिस्ट में होता है उस वक्त, बस म्यूजिक होना चाहिए।
जो है।
उसके बाद मैं म्यूजिक सुनते सुनते मतलब पूरा प्लान कर लेता हूँ कि आज मैं अगर मार्केट ये करेगा तो मैं ऐसे करूँगा, ये करेगा तो मैं इस तरीके से करूँगा, पूरी मेरी प्लानिंग होती है। देन उसके बाद फिर हम बैठते हैं ट्रेड करने के लिए छः घंटे बिल्कुल फोकस होके। मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं है छः घंटे तक कोई मेरे रूम में भी आए जब मैं चार्ट देख रहा हूँ तो। नहीं, ये सब ये सब या तो मार्केट से पहले या मार्केट के बाद।
खाना पीना? Are you serious? You don't eat anything छः घंटे के लिए?
हाँ जी। नहीं नहीं नहीं, मेरे को पसंद नहीं है बिल्कुल भी।
ओह माय गॉड,
मेरे को पसंद नहीं है डिस्टरबेंस। मैं एक पानी की बॉटल रख लेता हूँ अपने पास, उस पानी की बॉटल पे छः घंटे अपन सिर्फ चार्ट देखते हैं और एनालाइज करने की कोशिश करते हैं कि मार्केट आज क्या कर रहा है। ये मेरे को डेली डेली रूटीन है मेरा अभी के लिए, और ये मैं काफ़ी टाइम से मतलब फॉलो कर रहा हूँ।
कितने टाइम से, कितने टाइम से?
ये मेरे को हो गया अराउंड छः महीने हो गए हैं इस चीज़ को फॉलो करते हुए।
मतलब ये मैंने पहली बार सुना है कि सुबह जब नौ बजे बैठे और शाम को तीन साढ़े तीन बजे तक जब बंद किया तब तक तो कुछ नहीं खाया, पानी की बोतल है बस साथ में, स्नैक्स भी नहीं।
पानी की बोतल साथ में और कुछ नहीं। और इस चीज़ से लेकर अब क्या हुआ, मेरी मम्मी जो है इस चीज़ को लेकर बहुत वो रहती है कि मतलब मार्केट में लग जाता है तो कुछ खाता पीता भी नहीं है, पानी भी नहीं पीता, पानी बॉटल भी कई बार क्या होता है ध्यान रहता है तो बॉटल भी खाली की खाली भरी की भरी रह जाती है।
ओह my God.
तो उस चीज़ को लेकर बहुत वो है। तो लेकिन मैं वो क्या ये हेल्थ के लिए अच्छा है? मैं बोलता हूँ नहीं, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है।
Hmm
हेल्थ पे मेरा इम्पैक्ट आ रहा है धीरे धीरे, मतलब मैं वेट गेन कर रहा हूँ, फिटनेस लेवल अगर मैं बोलूँ तो मेरा जो मैं क्रिकेट के टाइम पे तो आपको पता है कितनी मेहनत होती थी, तो वो लेवल तो बहुत अलग था, अब फिटनेस लेवल अलग है।
of course, yeah yeah yeah.
लेकिन अब मैं धीरे धीरे दोबारा से इस चीज़ को थोड़ा कम करने की कोशिश कर रहा हूँ कि नहीं, मतलब पैसा और ये चीज़ तो अपनी जगह है, लेकिन हेल्थ अगर वो रहेगी तो फिर काम नहीं चलेगा। लॉन्ग टर्म के लिए ये अच्छी चीज़ नहीं है।
तो बताइए, थ्रू आउट ट्रेडिंग जब छः घंटे हो रहे होते, डू यू ट्रेड अलोन या कोई दोस्तों के साथ में कम्युनिटी ट्रेडिंग है, क्या है?
एक्चुअली हमारा एक डिस्कॉर्ड ग्रुप है, वहाँ पे आ, मैं आ, आपको बताया हमारी टीम मेंबर है आकाश, आ, वो और हमारा एक और फ्रेंड है आदर्श, तो हम तीन चार लोग हैं वो आ, साथ में बैठ के ट्रेड करते हैं और हम लोग आपस में डिस्कस करते हैं कि क्या लग रहा है मार्केट का, किस तरीके से वो हो रहा है।
अच्छा,
आ, बाकी और कोई मतलब जो ट्रेडिंग रूम होता है उसमें मेरे को यह है कि कोई मेरे पास आसपास ना हो, या फिर कई लोग होता है ना मतलब स्क्रीन देख रहा है कोई, जैसे मेरे मामा भी आ जाते हैं कई बार कि देख देखूं मैं कैसे ट्रेड कर रहा है, तो मैं उनको बोल देता हूँ नहीं आप मेरे रूम से बाहर जाओ, मैं आपके सामने ट्रेड नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि आ, मैं थोड़ा नर्वस हो जाऊंगा।
नर्वस हो जाऊंगा।
क्योंकि एक तो वो है कि उन्होंने ही ट्रेडिंग सिखाई है। जैसे होता है ना, गुरु अगर आपको सामने से देख रहा है तो उसके बाद आप थोड़ा नर्वस हो जाते हो कि नहीं यार इनके सामने मैं कैसे करूँगा, ये चीज़ थोड़ा मेरे को इम्पैक्ट करती है।
हम्म।
तो मेरे को वो चाहिए कि नहीं, मेरे को एकांत एक वो चाहिए कि कोई ना हो रूम में, शांति हो बिल्कुल, और फिर मैं फोकस के साथ एक सूदिंग म्यूजिक चला लेते हैं बैकग्राउंड में।
अच्छा।
और हाँ, म्यूजिक का मेरे को शौक है तो सूदिंग म्यूजिक चला लेता हूँ और उसके हिसाब से हम लोग फिर ट्रेड करते हैं पूरे दिन सर।
तो जब कम्युनिटी या दोस्तों के साथ ट्रेडिंग करते हो तो एक दूसरे को बताते हो कि यार ये मत कर, ये गलती हो सकती है, कल हमने ये किया था वैसा, so these kind of discussions happen?
हाँ जी, ये चीज़ अ, मैं बोलूँगा अ, कई लोगों के लिए ये चीज़ वर्क नहीं करती है।
ओके.
अ, मैंने अ, देखा है कि कई लोग क्या होता है कि जैसे मान लीजिए तीन लोग हैं, दो लोग हैं, अब दोनों के तीनों के व्यूज़ अलग अलग हो सकते हैं, कोई बेयरिश हो सकता है, कोई बुलिश हो सकता है।
हम्म।
तो कई बार क्या होता है, कई लोगों के लिए ये चीज़ें वर्क नहीं करती हैं। ग्रुप में अ, थोड़ा ट्रेड करना वर्क नहीं करता है क्योंकि लोगों का व्यू फिर बदल जाता है। जैसे किसी का व्यू अगर बुलिश है, दो लोगों का व्यू बियरिश है, अब वो बियरिश वाले अगर बुलिश के साथ चले गए और मार्केट बियरिश हो गया, तो फिर वो लोग कहते हैं अरे यार मैं तेरा व्यू मान लिया।
मैं तो कहा था ना, मैंने कहा था ना।
हाँ, मैंने कहा था ना, ये चीज़ होना बहुत लाजमी है।
<laughs>
लेकिन हमारे में क्या है ना कि जो हमारे में तीनों लोग जो है वो अलग अलग अपनी अपनी फील्ड अलग अलग चीज़ें ट्राई करते हैं।
ट्रेड्स ले सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक ही एक ही ट्रेड ले रहे हैं तीनों, सबका अपना अपना तरफ जा रहे हैं।
हाँ नहीं, ऐसा बहुत रेयरली होता है कि मतलब मैं इंडेक्स में ट्रेड कर रहा हूँ, वो स्टॉक में ट्रेड कर रहा है।
सी कम्युनिटी ट्रेडिंग होती है, मतलब अक्रॉस द वर्ल्ड होती है, इंडिया में भी अभी शुरू हो रही है, ऐप्स भी हैं इस पे, नहीं तो लोग खुद से ऐसे माइक्रो ग्रुप्स बना के टेलीग्राम पे या व्हाट्सएप पे या इकट्ठे ऐसी डिस्कॉर्ड सर्वर पे जैसे आप कर रहे हो, they do that. And I agree with you कि um, ये ये प्रॉब्लम तब आती है जब एक ही फॉर्मेट ऑफ ट्रेडिंग तीन चार लोग कर रहे हैं और सबका अपना अपना होएगा subjective point of view, analysis, thought process, चाहे सभी प्राइस एक्शन यूज़ कर रहे हैं, चाहे सभी सेम टेक्निकल इंडिकेटर यूज़ कर रहे हैं, बट उसके बावजूद फ़र्क आ सकते हैं। बट दिक्कत वहाँ पे आती है जब स्पेशली चारों पांचों लोग एक ही ट्रेड ले लें, चाहे किसी का अपना रिजर्वेशन क्यों ना हो, बट वो दोस्ती यारी के नाते या सिंस उसके कहने पे कल ट्रेड ली गई थी तो आज किसी और के कहने पे उसको लेनी पड़ेगी। This this kind of social pressure comes in.
hmm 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 hmm.
But this is this is a nice way that you have put in कि जिस तरह से आप करते हो। चलो साढ़े तीन बज गए, साढ़े तीन बजे के बाद आपका क्या scene, how do you behave?
साढ़े तीन बजे के बाद एक तो अ, मैं सबसे पहले यूट्यूब वीडियो मेरा है कि भाई अभी मैं फोकस रहता हूँ मार्केट के बाद, तो सबसे पहले मार्केट एनालिसिस मैं अ, बना के चार बजे तक, साढ़े चार बजे तक डाल देता हूँ।
अच्छा,
अ, फटाफट अपना काम हो जाता है। उसके बाद अभी तो क्या रूटीन चल रहा है कि उसके बाद फिर मैं खाना खाता हूँ वीडियो बनाने के बाद।
thank God, God, okay, oh my God,
<laughs> तो वीडियो बनाने के बाद फिर क- अपना लंच, मतलब लेट लंच हो गया, और उसके बाद फिर एक दो घंटे का एक पावर नैप जो होता है शाम का, वो बहुत ज़रूरी होता है बहुत टायरिंग डे के बाद, क्योंकि उसके बाद क्या होता है, मैं एक्चुअली अभी यूएस मार्केट में भी ट्रेड करना फ्यू मंथ से स्टार्ट किया हुआ है मैंने।
ओके yes yes yes
तो यूएस में भी फिर शाम को मैं जो है वो ट्रेड देखता हूँ थोड़ी मतलब छोटी छोटी क्वांटिटी से, क्योंकि वहाँ पे क्या है, मैं अगर पर्सनली बोलूँ, अगर आपको इंडियन मार्केट में अगर आपका नहीं जम रहा है, मतलब थोड़ी दिक्कत हो रही है या प्राइस एक्शन को आप और अच्छे तरीके से सीखना चाहते हो ना, आप सिर्फ यूएस मार्केट के चार्ट्स को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि यूएस मार्केट बहुत मैच्योर्ड मार्केट है।
hmm ओके
अगर आप ओवरऑल देखो तो एक तो बहुत पुराना मार्केट है और लिक्विडिटी उसमें बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू बाकी जितने भी मार्केट्स हैं।
yes.
तो वहाँ पे जो ब्रेकआउट्स या ब्रेकडाउन्स होते हैं वो बहुत फेलियर होने का चांस उनका बहुत रेयर होता है। मतलब इंडिया में तो क्या है, एक्सपायरी से एक्सपायरी से जुड़े हुए मूव्स आते हैं, आपको पता है।
hmm
अगर यहाँ पे किसी ने कॉल बेची हुई है, नीचे किसी ने पुट बेची हुई है, आप कितने भी ब्रेकआउट ब्रेकडाउन्स कर लो, वो रेंज में अगर रखना है तो सर वो रेंज में रहेगा ही रहेगा। ये चीज़ इंडिया में जो है वो चलती है। लेकिन यूएस में क्या है कि लिक्विडिटी इतनी ज़्यादा है, उसको ऑपरेट करना, जो बोलते हैं ना ऑपरेटर मार्केट को चलाता है, वो बहुत मुश्किल है।
tough है। हम्म
तो प्राइस एक्शन को अगर आपको सही में सीखना है या अप्लाई करना है तो आप यूएस के चार्ट्स देखना स्टार्ट कर दो, आपका प्राइस एक्शन बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा।
ओके कितनी देर से how long has it been कि आप कर रहे हो?
यूएस मार्केट में अराउंड थ्री मंथ से अभी कर रहा हूँ सीरियसली के मतलब पूरा मतलब तीन चार घंटे यूएस मार्केट को दिए।
तो यूएस के मार्केट में अगर हम in terms of profit generation opportunities की बात करें तो ऐसा कुछ नहीं है कि यार वहाँ की मार्केट काफ़ी मैच्योर हो चुकी है, अब वहाँ से बहुत बड़ा पैसा निकालना थोड़ा मुश्किल वाली बात है, या this is not true?
Actually एक तो फ़ायदा क्या होता है ना यूएस मार्केट में ट्रेड करने का कि यूएस मार्केट में आपको मार्जिन जो बेनिफिट है फ्यूचर्स ट्रेडिंग में वो आपको काफ़ी मिल जाता है, जो आपको यहाँ पे अभी नहीं मिलता।
Hmm
सेबी के जो रूल्स आए हैं, मुझे पता है आपने भी पूरा <laughs> इस चीज़ को वो आगे बढ़ाया था, इस चीज़ को वो करने का, बट अब क्या कर सकते हैं, वो कोशिश तो जारी है, अब देखते हैं इंडिया में कब तक वो होता है।
correct. जो है।
लेकिन मैं बोलता हूँ यूएस में आपको इतना ज़बरदस्त मार्जिन बेनिफिट मिलता है। फर्स्ट टाइम जब मैंने ट्रेड करा या वहाँ के ट्रेडर से मैंने कांटेक्ट करने की कोशिश करी सोशल मीडिया के थ्रू और उनसे बात करी मैंने एक दो ट्रेडर्स से, तो तो मैं जान के हैरान हो गया कि मतलब इतने छोटे कैपिटल पे उन लोगों को इतना मार्जिन बेनिफिट मिल रहा है, चाहे वो ऑप्शन ट्रेड कर रहे हो, ऑप्शन बाइंग में वहाँ पे इतना मार्जिन आपको मिल जाता है, मतलब फिफ्टी एक्स तक मार्जिन आपको ऑप्शन बाइंग में वहाँ पे कई ब्रोकर्स दे रहे हैं।
हम्म
तो
ओके वाओ
जबरदस्त मतलब मार्जिन बेनिफिट आपको मिलता है। मार्जिन बोलते हैं ना, दो धारी तलवार है, अगर आप एक्सपीरियंस नहीं हो तो वो आपको काट देगा, लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, मार्जिन को अच्छे तरीके से यूज करना आता है, तो बहुत एक बेनिफिशरी जो है वो यूएस मार्केट का मार्जिन जो फीचर है वो आपको मिल जाता है वहाँ पे।
हाँ।
तो profit generation is not an issue अगर आप फ्यूचर ट्रेड कर रहे हो तो, क्योंकि मार्जिन बेनिफिट आपको इतना मिल जाता है कि आप कम कैपिटल में जो है वो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी जनरेट कर सकते हो। तो ये मेरे को एक अच्छा वहाँ का एक फीचर लगता है।
तो अम, खाना खा लिया, सो गए, यूएस मार्केट देख ली, उसके बाद के बाकी के तीन चार घंटे जो होते हैं सोने से पहले, मैं आपके रूटीन पे ही हूँ अभी भी। <laughs>
तो सोने से पहले मैं जनरली क्या है, बैकग्राउंड में मैंने बुक्स भी रखी हुई हैं, अपने बेड के साइड में ही आ, मैंने बुक्स रखी हुई हैं। तो साइकोलॉजी, जो ट्रेडिंग साइकोलॉजी से रिलेटेड बुक्स होती हैं, आज भी मैं पढ़ता हूँ अगर कोई मेरे को नई बुक मिल जाती है तो।
और नाइस।
आ, क्योंकि मैं अभी भी मानता हूँ कि ट्रेडिंग में टेक्निकल एनालिसिस ये सारी चीज़ें सेकेंडरी हैं, मेन आपका साइकोलॉजी है, डिसिप्लिन है। अगर आपकी साइकोलॉजी आपके कंट्रोल में है, माइंड आपके कंट्रोल में है, तो आप ट्रेडिंग में आगे निकल सकते हो। कई बार मैंने देखा है कई लोगों को टेक्निकल की इतनी नॉलेज भी नहीं होती, मतलब कई trader से मैं बात करी है या मिला हूँ, टेक्निकल्स में उन्हें नहीं पता होगा पचास इंडिकेटर कौन कौन से हैं, वो दस इंडिकेटर के नाम भी नहीं ले पाएंगे, उन्हें इतनी नॉलेज भी नहीं होगी, लेकिन वो मेंटली इतने स्ट्रांग होते हैं, वो लोग डिसिप्लिन से इतना काम कर पाते हैं कि वो लोग उसके बावजूद प्रॉफिट निकाल रहे हैं मार्केट से, और इतनी सिंपल तरीके से वो लोग प्रॉफिट निकाल पाते हैं।
हम्म।
तो इसलिए आ, मतलब लोगों के एक्सपीरियंस से मेरे को ये पता चला कि नहीं यार, अगर ट्रेडिंग में सक्सेसफुल होना है तो साइकोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। अब मैं एक किस्सा आपको बताता हूँ इससे रिलेटेड।
हम्म।
अभी दो महीने पहले की बात है, सितंबर थर्टीएथ को एक बहुत ज़बरदस्त रैली आई थी मार्केट के अंदर। मार्केट वन साइडेड चार सौ पाँच सौ पॉइंट गया था और बैंक निफ्टी हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट गया था। तो उस दिन क्या हुआ था, एक्चुअली मैं ट्रेड कर रहा था उस दिन, और फाइव लाख कैपिटल से मैंने ट्रेड किया था उस दिन, और फाइव लाख कैपिटल से मेरा एक दिन में फर्स्ट टाइम मेरा फिफ्टी लाख का प्रॉफिट बना था।
Okay.
उस दिन फिफ्टी लाख का प्रॉफिट बना था। और वो वीडियो मैंने अपने यूट्यूब पे भी डाली थी कि आज मतलब बहुत बड़ा दिन है मेरे लिए, एक दिन में मैंने पचास लाख का प्रॉफिट बनाया ये सब। तो उसके बाद लोगों की साइकोलॉजी क्या होगी, अब आप क्या सोचोगे कि लोग लिखेंगे कि बहुत अच्छी बात है, बढ़िया प्रॉफिट बनाया, ये किया, ये चीज़ तो लोगों ने लिखी, लेकिन उसके साथ लोगों ने लिखा कि भाई अगर आप एक घंटा और होल्ड कर लेते तो आपका प्रॉफिट दो करोड़ हो जाता या डेढ़ करोड़ हो जाता, आप जल्दी निकल गए।
हाँ।
मतलब ये चीज लोग समझते नहीं है कि एग्जिट करना भी बहुत ज़रूरी है। साइकोलॉजी पे वर्क करना, डिसिप्लिन के साथ अपने प्रॉफिट एंड लॉसेस को काटना सबसे बड़ी चीज़ है। यही चीज़ मैं आज जो है वो बोलूँगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है ये point.
In terms of psychology, um, फ्रॉम द पॉइंट कि जब आपको लगा कि मैं सात लाख एक महीने का प्रॉफिट निकाला, फिर एक होएगा कि अब मेरे को अपने प्रॉफिट साइजिंग को भी बड़ा करना चाहिए धीरे धीरे, इसको मैं प्रोसेस में लेके आता हूँ। तो एक तो हो गया कि मैं लॉस को लिमिट कर दूंगा रिस्क रिवॉर्ड के साथ, बट साथ में अगर मैं प्रॉफिट अपनी प्रॉफिट साइजिंग को बढ़ाना है मुझे, अगर मुझे हज़ारों से लाखों में और लाखों में बड़े लाखों में जाना है, तो वो जर्नी कैसी रही? How have you evolved in terms of increasing your profits regularly and with a gradual size and increase as well?
सबका अपना अपना एक साइकोलॉजिकल जो है वो कैप रहता है कैपिटल को हैंडल करने का, जो मेरे को लगता है। जैसे कई लोग होता है कि पाँच लाख के कैपिटल से बहुत अच्छा ट्रेड कर रहे हैं, उनका अच्छा प्रॉफिट बन रहा है, लेकिन अगर उनको दस लाख कैपिटल दे दो तो शायद वो उतना अच्छा ट्रेड ना कर पाए। उनका जो साइकोलॉजी का जो लेवल है वो उस प्रॉफिट या लॉस को हैंडल नहीं कर पाएगा। अ, इसी तरीके से मैं मानता हूं कि मैं अगर छोटे अकाउंट से मैं, मेरा जो फोकस रहता है एक्चुअली स्कैल्पिंग में या ऑप्शन बाइंग में, मैं बीस पच्चीस लाख एक बार मेरा किसी अकाउंट में अगर हो जाता है, उसके बाद मैं प्रॉफिट को विड्रॉ कर लेता हूं और दोबारा से मैं पांच लाख से शुरू करता हूं। मैं कभी भी पच्चीस लाख से ऊपर जाने की कोशिश नहीं करता। एक बार मैंने ट्राई करा था, पच्चीस लाख से ऊपर गया था, वहां पे मेरे को, अ, बड़ी चपत भी लगी थी, लॉस देखने पड़े थे और मैं समझ गया था कि नहीं यार, इससे ज़्यादा अगर मैं, अ, अभी के लिए अपनी साइकोलॉजी मेरी इससे ज़्यादा हैंडल नहीं कर सकती कैपिटल, ये मेरा, अ, जो है कैपिटल की लिमिट है।
Okay.
कई ऑप्शन बायर्स मैंने देखे हैं, ऑप्शन सेलर्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ऑप्शन बायर्स की यहाँ पे मेनली बात होगी क्योंकि मैं ऑप्शन बाइंग ही करता हूँ। तो ऑप्शन बाइंग में क्या होता है ना, जो वॉलेटिलिटी होती है, अ, ऑप्शंस की, वो बहुत हाई होती है।
Hmm.
अब पांच लाख के साथ कोई बंदा हैंडल कर सकता है, पांच लाख के साथ वो दस हजार का लॉस देख सकता है, पंद्रह हजार का लॉस देख सकता है। अब वो कैपिटल डबल होगी, वो लॉस डबल हो जाएगा, फिर वो कैपिटल और बढ़ेगी, वो लॉस और, अ, जो है वो डबल होता जाएगा। तो वो चीज़ हर कोई हैंडल नहीं कर सकता है। और मैं अभी भी पर्सनली बीस पच्चीस लाख से अगर बड़ा अकाउंट होगा तो मैं हैंडल नहीं कर पाऊंगा ट्रेड करने में, क्वांटिटीज, अ, इंक्रीज करने में, क्योंकि अभी भी मैं, अ, उस जर्नी में हूँ। मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं, अ, trader बन चुका हूँ या मैं सक्सेसफुल trader हूँ। आप कभी इस फील्ड में बोल ही नहीं सकते कि आप सक्सेसफुल हो, हमेशा आप एक जर्नी पे ही हमेशा चल रहे हो। तो मैंने भी, अ, अभी अगर आप देखो तो बीस पच्चीस लाख अगर हो जाता है, उससे ज़्यादा अगर मेरा प्रॉफिट हो गया तो I would just withdraw that profit और उसको मैं इन्वेस्टमेंट में डाल देता हूँ आराम से, और दोबारा से पाँच लाख से, अ, स्टार्ट करता हूँ और दोबारा से उसे ग्रो करता हूँ बीस पच्चीस लाख तक। तो ये मेरी स्ट्रैटेजी अभी जो है वो चल रही है।
मतलब इतना रियलिटी चेक है कि मेरे को पता है कि मेरा एक लेवल कहाँ तक पहुँच चुका है। चलो 25 लाख है, वो किसी टाइम पे कम था और कम था, किसी टाइम पे ऑब्वियसली और बढ़ेगा भी, बट इतना reality check over period of time करते रहते हो कि अब मैं इतना कैपिटल संभाल सकता हूँ।
पुश मैं करने की कोशिश करता हूँ अपने आप को कई बार, अ, क्योंकि पच्चीस लाख है ये भी पता तभी चला जब हमने अप-, अपने आप को पुश किया, क्योंकि पहले तो अपन पाँच लाख से कर रहे थे, फिर सात से करा, दस से करा, तो धीरे धीरे कैपिटल को मैं इंक्रीज करके ट्रेड करने की कोशिश करता हूँ, देखता हूँ क्या मैं और, अ, जो है वो अपनी लिमिट को पुश कर सकता हूँ। ये चीज़ मैंने कई over the month, over the period test करके देखी, बट जब मेरे को समझ आया कि नहीं यार पच्चीस से ज़्यादा जब भी जाता है तो या तो मैं लॉसेस को हैंडल नहीं कर पाता हूँ या प्रॉफिट्स में मैं बहुत ज़्यादा ग्रीड में आ जाता हूँ।
अच्छा,
तो ये चीज़ फिर मैंने अपने आप को लिमिट लगाने की यहाँ पे कोशिश करी है।
अब कई लोग तो कहेंगे ना यार क्या ये 5 लाख 25 लाख 50 लाख की बातें कर रहे हैं, ऐसे लगेगा ना लोगों को। बट then उन लोगों के लिए व्हाट डू यू से कि ये नंबर्स हैं सिर्फ जो एक trader के बन चुके हैं, इन इन योर केस बन चुके हैं, Sanchit के बन चुके हैं, बट सबका नंबर अलग अलग होएगा क्योंकि सबकी जर्नी अभी किसी अलग लेवल पे है। कोई रेस फिनिश लाइन फिनिश लाइन तो अलग बात है, कोई स्टार्टिंग लाइन पे खड़ा हुआ है, कोई अभी रेस के मैदान पे ही नहीं आया है, लेकिन उसको लगता है कि ये रेस बहुत आसान है।
हम्म, हम्म।
तो वो नंबर्स किस तरह से उनको पता लगे कि मेरे नंबर्स क्या हैं, क्लैरिटी किस तरह से हो सकती है, वो किस तरह से देखे कि मेरा नंबर लेवल ये बन चुका है?
अ, देखिए, सबको पता है कि आपको स्टार्टिंग तो स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो आपको हमेशा छोटा जो है वो करके चलना है स्टार्टिंग में।
नहीं पता है, नहीं पता है Sanchit, सबको नहीं पता है ये बात।
हाँ। <laughs> यही चीज मैं बोलता हूँ कि सबको पता होनी चाहिए कि, अ, जो स्टार्टिंग पॉइंट है ना आपका, वो आप जितना छोटे से लेके चलोगे उतना आपके लिए बेहतर रहेगा।
सब
अब लोग क्या होता है, जैसे सर लोग दो लाख द-, या चार लाख रुपए मार्केट में लेके आते हैं, लोग क्या करते हैं सारा का सारा पैसा अपने ट्रेडिंग अकाउंट में डाल देते हैं कि मेरे को ट्रेड करना है इस पैसे से। अब गलती सबसे बड़ी यही होती है कि आप सारा पैसा अगर ट्रेडिंग अकाउंट में डाल दोगे तो फिर कभी भी आप जो है वो अपनी लिमिट पता नहीं कर पाओगे कि आपकी लिमिट क्या है।
हम्म
क्योंकि मान लीजिए आपके पास दो लाख रुपए थे, आपने दो लाख के दो लाख डाल दिए, आपने आज तक ट्रेड करा नहीं दस हजार से ज्यादा का, या फिर, अ, जो है वो, अ, बीस हजार से ज्यादा का आपने ट्रेड करा नहीं, और आपने कैपिटल जमा करी, कैपिटल जमा करके आपने अपने ट्रेडिंग अकाउंट में डाल दी दो लाख रुपए की, और दो लाख रुपए से आपने पहले दिन ट्रेड करा। मार्केट इतनी ब्रूटल चीज है, एक ट्रेड अगर आपका खराब गया ना, वो दो लाख रुपए एक ट्रेड में आपका साफ हो सकता है, ऑप्शन बाइंग सेलिंग हो या कुछ भी हो।
करेक्ट, एब्सोल्युटली करेक्ट।
तो ये चीज आपको समझनी होगी। प्लीज मैं बोलूंगा सबको जो भी ये, अ, वीडियो देख रहे हैं कि अपना जो कैपिटल साइज है जब आप स्टार्ट कर रहे हो, आप जैसे बोल रहे हो कि आप स्टार्टिंग लाइन पे हो, अभी आप शुरू ही कर रहे हो अपनी ट्रेडिंग जर्नी को, तो प्लीज़ पच्चीस हज़ार, दस हज़ार, पाँच हज़ार, जितना छोटा अमाउंट आप रखोगे उतना आपके लिए और आपकी साइकोलॉजी के लिए बेहतर होगा। क्योंकि जब आप छोटे कैपिटल पे प्रॉफिटेबल होगे तभी आप बड़े कैपिटल को हैंडल कर पाओगे।
हम्म एग्जैक्टली.
अगर आप छोटे पर ही प्रॉफिटेबल नहीं हो तो आप बड़े कैपिटल को हैंडल करने की कैसे सोचते हो? अभी मेरे पास भी सर काफी क्वेश्चन आते कि संजय भाई मेरे पास कैपिटल नहीं है, इस वजह से मैं प्रॉफिटेबल नहीं हूँ।
Oh okay
कि मेरे पास आ, मेरे पास अगर पाँच लाख रुपए होते, दस लाख रुपए होते तो मैं प्रॉफिटेबल हो जाता। मैं छोटे कैपिटल पे ट्रेड करता हूँ, जैसे दस हज़ार पे, बीस हज़ार पे ट्रेड करता हूँ, तो इस वजह से मैं प्रॉफिटेबल नहीं हूँ। मैं उनको बोलूँगा कि यार दस हज़ार पे अगर आप कर रहे हो तो मंथ एंड में आपका कितना परसेंट रिटर्न जनरेट हुआ वो पहले आप देखो।
करेक्ट.
आप फिर कैपिटल को इंक्रीज करो, दस हजार से आप बीस हजार पे जाओ, वहां पे आप देखो मंथ एंड पे कितना आप परसेंटेज रिटर्न कर रहे हो, उसके बाद आप कैपिटल को फिर थोड़ा सा इंक्रीज करो। तो ये एक लंबी जर्नी है, ऐसा नहीं कि भाई आज अब हम हमने एक लाख रुपए डाले, कल दस लाख हो जाएंगे, परसों एक करोड़ हो जाएगा, उसके बाद सौ करोड़ हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। आपको ये दिखाया जाता है, मतलब आजकल तो एड्स चलती है शेयर मार्केट की कि भाई आ, आप करोड़पति बन जाओगे, आप लखपति बन जाओगे। अगर इतना आसान होता तो जो अंबानी और और जो बिजनेसमैन लोग हैं वो लोग अपने बिजनेस छोड़ के ट्रेडिंग ही कर रहे होते ना, वो लोग अपने बिजनेस क्यों कर रहे होते? अगर इतना आसान होता ट्रेडिंग से करोड़पति बनना तो वो लोग इतनी मेहनत क्यों करते इतने बड़े बड़े धंधे सेट करने में।
Exactly.
तो ये चीज समझनी बहुत इंपॉर्टेंट है सर।
पता क्या होता है, एक trader को सीरियसली लगता है कि कैपिटल मेरा दस हज़ार रुपये है, मेरे को बताया जा रहा है कि कैपिटल धीरे धीरे बढ़ाओ। अब वो कहेगा कि यार कैपिटल होता तो मैं बढ़ा लेता ना खुद ब खुद।
हम्म हम्म
अब अरे भाई फिर मेहनत करो ना, आ जाओ यूट्यूब पे, कोई और जॉब कर लो, कोई सेकेंडरी जॉब उठा लो, पैसा निकालना है ना, पैसा तो खुद से निकालना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म।
Like in your case you, आपके पास नहीं थे ना फंड्स, स्टार्टेड यूट्यूब चैनल, दो तीन चीज़ें की हेल्प हो गई इसमें, पैसे की हेल्प हो गई, खुद की ट्रेडिंग को देखने में कि किस तरह से आप प्रॉफिट लगातार कमा सकते हो, क्या गलतियां कर रहे हो, उसकी हेल्प हो गई। तो फंड तो इकट्ठे खुद ही करने पड़ेंगे, उसका जवाब किसी के पास नहीं है, वो तो आपकी मेहनत है, वो तो <laughs> वो तो आपको ही क्रिएट करना है।
वो तो सर मेन पॉइंट है।
अब आता हूँ मैं स्कैल्पिंग के ऊपर। दिस ये फॉर्मेट जो होता है ना, ये थोड़ा रिस्की माना जाता है और इसमें इसमें एक्चुअली थोड़ा कम कैपिटल भी चल सकता है, डिपेंड्स ऑन the trader, वो वेरी करता है बंदे trader to trader.
हम्म हम्म हम्म।
But how has been your journey, इसकी तरफ कैसे आ गए आप?
अ, इसकी तरफ मेरे को एक्चुअली पहले जो मैं था ट्रेडिंग में, मैं होल्ड करके पोजीशंस को होल्ड करके रखने की अ, मेरी टेंडेंसी ज़्यादा थी।
हाँ।
मतलब अपने विनर्स को मैं होल्ड कर पाता था, जैसे मैं मैंने आपको बताया, और कई बार वो बैकफायर भी करता था मेरे को।
हम्म हाँ।
तो फिर मैं स्कैल्पिंग की तरफ अ, एक फॉरेन यूट्यूबर थे, उनकी मैं वीडियो देख रहा था, तो स्कैल्पिंग को लेकर वो अ, कुछ थोड़ा वीडियो वगैरह मैंने देखी, तो मैंने देखा इस चीज़ को भी ट्राई करके देखते हैं।
हम्म
तो वहां से फिर जब मैंने देखा कि आजकल क्या हो गया ना सर, एल्गोज बहुत ज़्यादा मार्केट में एक्टिव हो गए हैं।
हाँ, एब्सोल्युटली, रूल बेस्ड trading.
अ, मतलब एल्गो ट्रेडिंग की तरफ बहुत लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं और लोग एल्गो ट्रेडिंग की तरफ जा रहे हैं।
हम्म
तो जब मार्केट में एल्गोज होते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, हैवी क्वांटिटी में छोटे मूव को पकड़ते हैं और उसके बाद आजकल जो हम देख रहे हैं कि ब्रेकआउट्स फेलियर हो रहे हैं या फिर मार्केट जो है रेंज में रखते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे बहुत बार हो रहा है। तो दरअसल वो एल्गोज काम कर रहे हैं, वो नीचे बाय करता है, मार्केट को बड़े ऑर्डर में पंप करता है और फिर वहीं पे छोटे से मूव में ही वो प्रॉफिट कमा के निकल जाता है।
हम्म। करेक्ट।
तो ये चीज़ जब मैंने देखी तो मेरे को लगा यार ऐसे तो मतलब अभी ये कुछ महीनों से मैंने इस चीज़ के ऊपर देखा और ज़्यादा फोकस किया कि यार ऐसे तो मैं तो काम कर नहीं पाऊंगा, मतलब या तो मेरे को एल्गो बनाना पड़ेगा या तो खुद स्कैल्पिंग में आना पड़ेगा, उतरना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
तो उसके बाद फिर मैं स्कैल्पिंग की तरफ और अट्रैक्ट हुआ कि स्कैल्पिंग में एक तो क्या होता है, आपका रिस्क जो है वो थोड़ा कम होता है।
हम्म।
मैं बोलूँगा कि कैपिटल का रिस्क जो है वो थोड़ा कम होता है। मतलब आप छोटे कैपिटल पे भी आ, इसमें मतलब एक लाख कैपिटल मान लीजिए आप आपके पास है या पचास हजार कैपिटल है, इस पे आप बहुत आसानी से स्कैल्प करके दिन का दस परसेंट आप निकाल सकते हो। और दिन का दस परसेंट कोई बुराई नहीं है अगर आप दिन का पाँच हजार दस हजार रुपये बना रहे हो तो एज अ trader कंसिस्टेंटली अगर आप बना रहे हो तो।
हम्म। हाँ।
और इस चीज़ के ऊपर जब मैंने देखा, क्योंकि सर दिक्कत क्या है ना, लोग रोज का पीएनएल देखना ज़्यादा प्रेफर करते हैं रादर देन मंथ एंड में उनके पास क्या बचा उस चीज़ को देखने का।
एब्सोल्युटली।
तो अगर आप स्कैल्पिंग भी करते हो और दिन का दस परसेंट भी आप निकाल रहे हो अपनी कैपिटल के ऊपर, अब मंथ एंड के एंड में जब जाओगे ना, आपके पास इतना अच्छा रिटर्न होगा कि आप खुद सरप्राइज होगे कि यार मैंने कितना ज़बरदस्त परफॉर्म किया है कंपेयर टू दूसरे ट्रेडिंग स्टाइल्स।
हम्म।
तो ये चीज़ जब मेरे को आ, समझ में आई, क्योंकि मैं मल्टीपल अकाउंट्स में, एक अकाउंट मेरा स्विंग के लिए चलता है, एक अकाउंट में मैं स्कैल्पिंग करता हूँ, तो उस उसमें जब मैं देखता हूँ कि मेरे को रिटर्न परसेंटेज किस में मिला, तो जब स्कैल्पिंग में मेरे को ज़्यादा रिटर्न परसेंटेज मिला तब मैं फिर फुल टाइम स्कैल्पिंग की तरफ ही अब मैं इंट्राडे स्कैल्पिंग ही करता हूँ।
हम्म। अच्छा। ओके। हम्म।
छोटे मूव्स पकड़े, क्वांटिटी अपनी रखते हैं। मान लीजिए अगर आप एक लाख से कर रहे हो तो एक लाख जो है वो उसमें आ, अपना ट्रेड में लगाया, दस परसेंट पंद्रह परसेंट निकाला, उसके बाद पूरे दिन आप शांति से बैठ गए, मेरा दिन का जो है वो टारगेट हो गया एज एन, फिर आप बैठ जाते हो। तो स्कैल्पिंग आपको टाइम फ्रीडम बहुत ज़्यादा देती है। और दूसरे ट्रेडिंग स्टाइल्स में क्या होता है, आपने सुबह मान लीजिए कोई ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट पे बाय कर लिया, उसके बाद वो साइडवेज चला गया, अब आप क्या करोगे ना, आप उससे निकल सकते हो
<laughs> बैठे रहो। हम्म।
ना, आपका स्टॉप लॉस लगा ना आपका टारगेट आया, आप सिर्फ बैठे हो पूरे दिन, पूरे दिन आपको वो चार्ट देखना पड़ेगा। स्कैल्पिंग आपको फ्रीडम देती है यार कि मेरा मूव खत्म हुआ, दस परसेंट मेरा बना, मैं निकल के साइड में बैठ गया आराम से, और अब मैं पूरे दिन फ्री हूँ और कुछ मेरे को करना है, सेकेंडरी काम करना है। और मैं बोलता हूँ जो लोग जॉब कर रहे हैं या फिर ट्रेडिंग उनका फुल टाइम नहीं है, वो स्कैल्पिंग के ऊपर ही काम करें, अपना दिन का दस परसेंट पाँच परसेंट अपने कैपिटल में निकालें और उसके बाद शांति से बैठ जाएं। उनके लिए सबसे बेहतर चीज़ है स्कैल्पिंग करना।
स्कैल्पिंग में इस एड्रेनलिन रश भी होता है और आपको फोकस भी रखना पड़ेगा, स्क्रीन टाइम भी अच्छा खासा होना होएगा। दैट्स वाई छः घंटे लगातार लूसिड इनसाइट कुछ खाते नहीं हैं और स्टफ लाइक दैट. तो इज़ इट लाइक एक बार इसकी आदत पड़ जाए तो छूटना मुश्किल है?
स्कैल्पिंग छोड़ की बात नहीं है, ये तो ट्रेडिंग की आदत पड़ जाए तो once a trader always a trader, ये चीज़ तो है। बट हाँ, स्कैल्पिंग में जब रिटर्न्स आपको दिखने लगते हैं ना, एक तो स्कैल्पिंग में ट्रेड्स काफ़ी होते हैं, तो जैसे अपॉर्चुनिटी आपको बार बार ढूंढते रहते हो आप लोग और उसमें ट्रेड करते हो।
हाँ, करेक्ट। दिन के दिन के कितने ट्रेड हो जाएंगे इन your केस?
अ, दिन के अगर आप अ, मान के चलो तो दस ट्रेड हो सकते हैं आराम से अगर आप स्कैल्प कर रहे हो तो।
अच्छा, दस
आपको इतनी अपॉर्चुनिटीज दस ट्रेड मिल जाएंगे अगर आप, हाँ दस बाय दस सेल आपको इतनी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी अगर आप स्कैल्प कर रहे हो तो।
दस बाय दस सेल। हम्म
लेकिन अगर आप होल्ड करने वाले हो, मतलब एक मूव को कैप्चर करने वाले हो, डेढ़ सौ पॉइंट दो सौ पॉइंट मूव कैप्चर करने के लिए सोच रहे हो, तो उसमें आपका ट्रेड का क्वांटिटी कम होना चाहिए।
हाँ,
कई लोग क्या करते हैं, वो मूव को कैप्चर करना चाहते हैं लेकिन करते वो स्कैल्पिंग है, अनजाने में स्कैल्पिंग करते हैं, वो ओवर ट्रेडिंग करते हैं। तो ये एक जो है वो बड़ी दिक्कत होती है लोगों की।
इसको इसको थोड़ा एक्सप्लेन करो। आई मीन मैं मैं काइंड समझ गया हूँ, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करो क्योंकि लोगों को पता अभी भी पता नहीं लगेगा कि वो यही चीज़ कर रहे हैं।
हम्म। तो क्या होता है, जैसे ब्रेकआउट आया, किसी ने किसी भी चार्ट में ब्रेकआउट आपने देखा, आपने ट्रेड ले लिया, उसके बाद आपका स्टॉप लॉस लगना चाहिए या आपका टारगेट आना चाहिए, दो चीजें होती हैं। लोग क्या करते हैं, ब्रेकआउट होता है, वो थोड़ा सा अटकेगा, वो निकल गया, निकल जाएंगे, उसके बाद वो ऊपर जाएगा, वो फिर टॉप पे बाय कर लेंगे, फिर वो थोड़ा सा नीचे आएगा, फिर वो निकल जाएंगे। तो वो कर वो स्कैल्पिंग रहे हैं लेकिन वो रिवर्स स्कैल्पिंग कर रहे हैं। ये चीज मैं इस चीज को बोलूंगा कि वो रिवर्स स्कैल्पिंग कर रहे हैं, वो स्कैल्पिंग में प्रॉफिट करने की बजाय ब्रोकर का पैसा बनवा रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे।
ब्रोकर
ये चीज जो है वो चीज है।
हाँ हाँ, ये भी बता देना चाहिए कि स्कैल्पिंग में ब्रोकरेज अच्छी खासी लगती है क्योंकि आपकी बहुत सारी ट्रेड कर रहे हो। आप बीस ट्रेड मारोगे अगर आप depending on your capital as well, full service के साथ हो तो अच्छी खासी वॉट लग जाएगी, बट डिस्काउंट ब्रोकर के साथ भी चार सौ पाँच सौ हज़ार रुपये ब्रोकरेज आराम से बन सकती है।
हाँ, ब्रोकरेज तो हाँ जी, हाँ जी, बहुत।
डू यू थिंक कि यू विल कंटिन्यू स्कैल्पिंग? इतना हो गया है मतलब ये फॉर्मेट में एक एक पकड़ एक होल्ड हो गया है कि you will continue scalping for the next let's say few years?
हाँ, अभी के लिए मैं फोकस स्कैल्पिंग पे ही कर रहा हूँ और इसको इम्प्रूव करने की कोशिश ही कर रहा हूँ, अ, क्योंकि अ, मेरे को लगता है कि टाइम फ्रीडम मेरे को स्कैल्पिंग से थोड़ा ज़्यादा मिल रहा है कंपेयर टू पूरे दिन एक ट्रेड को होल्ड करके रहना। और मार्केट कंडीशन भी अब तो खैर पिछले दो तीन चार दिनों से थोड़ा इंडिया विक्स इंक्रीज हुआ है, अराउंड सिक्सटीन सेवनटीन पे पहुंचा है, वरना ट्वेल्व थर्टीन के इंडिया विक्स पे आपको स्कैल्पिंग ही करनी पड़ेगी। अगर आप स्कैल्पिंग नहीं कर पाओगे तो आप ट्रेड होल्ड करके बैठे रहो, आपका स्टॉप लॉस जो ऑप्शन डीके होगा, थीटा डीके होगा, वो करवा देगा। तो ये एक दिक्कत की बात है। आ, आपको जो है ना विक्स मार्केट कंडीशन के हिसाब से अपने स्टाइल को चेंज करना पड़ेगा।
हम्म यार इसमें ये भी होता होगा ना Sanchit के अम, बहुत सारी ट्रेड कर रहे हैं तो ऐसा कोई स्ट्रीक आया हो कि जिसमें लगातार लॉस हुए हो एक ही दिन के अंदर, अगर मैं मल्टीपल डेज ना करूँ तो उस टाइम पे क्या होता है फिर?
हाँ जी, हाँ जी।
क्योंकि उसमें पता लगता है कि मैं रिवेंज ट्रेडिंग कर रहा हूँ कि मैं स्कैल्पिंग ही करे जा रहा हूँ कि मैं what exactly I am doing, तो उस, उस how was that experience comes out?
hmm hmm hmm. तो उसमें ही अ, मैं बोलूँगा कि आपका जो लॉस का लिमिट होता है वो इस दिन ही काम आता है।
हाँ।
अ, कई लोग अ, क्या करते हैं, लॉस का लिमिट भूल जाते हैं या फिर लॉस का लिमिट को जो है वो ब्रेक हो जाता है तो उसके बाद उसको ब्रेक, अ, मतलब कहते हैं कि कोई नहीं, एक दिन ब्रेक हुआ है कोई बात नहीं, मैं लॉस रिकवर कर लूँगा।
<laughs> यस, एक खुद को डिस्काउंट कर देते हैं कि हाँ कोई बात नहीं।
ये चीज़ है। हाँ, खुद को वो लोग करते हैं कोई नहीं, एक दिन ब्रेक हुआ है, अगर मैं रिकवर कर लूँगा, कल से नहीं करूँगा। तो वो क्या होता है ना, मैं बोलता हूँ 21 दिन लगते हैं आपको कोई भी हैबिट बनाने में और एक दिन लगता है आपको वो हैबिट को तोड़ने में। तो एक दिन आपने वो चीज़ करी, लॉस की लिमिट आपने जो लगा रखी है, मान लीजिए आपने लगा रखा है 25,000 से ज़्यादा मेरा लॉस होगा इंट्राडे का, मैं उसके बाद ट्रेड नहीं करूँगा। लेकिन अगर आपने एक दिन वो लॉस की लिमिट तोड़ी, आप खुद से जो है वो बोलते हैं ना, खुद से आप झूठ बोल रहे हो, सबसे बड़ी चीज़ ये होती है। और वो चीज़ अगर आप करोगे तो, आ, मार्केट आपको बिल्कुल भी माफ़ नहीं करता है। और बहुत बड़े लॉसेज, आ, जो है वो मैंने लोगों को होते हुए देखे हैं, खुद भी मैंने फेस करे हैं जिस दिन मैंने अपना रूल तोड़ा है। तो
तो इस फॉर्मेट में ये एक डिस्क्लेमर है कि ये चीज़ हो सकती है कि आपको रियलाइजेशन नहीं होएगा अगर आपका, स्पेशली अगर आपका रिस्क लिमिट आपने डिफाइन नहीं किया हुआ है और आ, रखा भी हुआ है तो उसको आप डिसिप्लिन के साथ, you know you not respecting that, तो वो भी ज़रूरी है। तो यार एक चीज़ बताओ Sanchit कि अभी मामा जी के साथ जब डिस्कशंस होती हैं तो किस लेवल की होती हैं, क्या बातें करते हैं आप?
अभी तो जो बातें होती है, एक तो मेनली हम लोगों की बातें और वो ट्रेडिंग को रिलेटेड ही होती हैं सारी की सारी।
हाँ।
आ, मतलब पहले क्या होता था कि मैं उनसे पूछता था कि, अ, ट्रेडिंग से रिलेटेड क्या स्टॉक्स लेने हैं या फिर, अ, क्या पोजीशन है, मतलब किस तरीके से मार्केट होता है। तो अब क्या होता है, हम लोग बराबर एक दूसरे को जो है वो सलाह मशवरा कर पाते हैं कि मेरे को अगर लगता है कि मार्केट ऐसे जा रहा है तो मैं अपनी जो है वो पोजीशन बता देता हूँ और उनसे जो है वो मतलब एक तो क्या होता है ना, अगर आपके पास कोई मेंटर है, एक्सपीरियंस मेंटर है जिसने 15-20 साल इस मार्केट को दिए हैं, तो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है।
क्या बात है। हम्म।
और मैं बोलता हूँ सब लोगों को नहीं होते, सब लोग इतने फॉर्चुनेट कि उनको इस तरीके के मेंटर मिले घर में ही।
स्पेशली वो मेंटर ऐसा हो कि जिसको पेन भी है कि यार इसका लॉस नहीं होना चाहिए, लॉस होएगा तो फिर he is emotionally connected with you. तो but definitely mentor plays a huge role. अगर मान लो कि मामा जी would not have been the force in your life to bring आपको ट्रेडिंग में लाने के लिए, या मान लो कि दो चार साल से if you have not been taking any advice, तो आप खुद को क्या कभी सोचा है कि मैं कहाँ होता if I did not have a mentor? एक नॉर्मल trader, क्योंकि नॉर्मल trader जैसे लाइक you said नहीं होता है किसी के पास मेंटर।
सब किसी के पास तो सब लोग फॉर्चुनेट नहीं होते कि उनके पास कोई मेंटर हो, जैसे मैंने बोला।
हम्म।
तो जो जर्नी होती है वो प्रोलॉन्ग्ड हो जाती है, सीखने की जो जर्नी होती है या फिर नॉलेज की जो जर्नी होती है, जैसे शुरू में जो वो थोड़े थोड़े एक वो होता है ना गुरु मंत्र जो मिल जाता है आपको किसी से, तो वो जर्नी आपको फिर खुद लॉसेस झेल के जो है वो मार्केट फिर आपको गुरु मंत्र देता है कि मार्केट सिखाता है फिर आपको।
हाँ,
या तो आप किसी मेंटर के जरिए सीख जाओ या फिर आपको मार्केट को फीस देके वो चीज़ सीखनी पड़ेगी और वो जर्नी फिर लंबी हो जाती है। तो जैसे अगर मेरे को चार साल लगे इस लेवल पे पहुंचने में, मैं बोलता हूँ अगर मेंटर नहीं होते तो हो सकता है मेरे को इससे डबल टाइम लगता, आठ साल लगते, नौ साल लगते, दस साल लगते, वो जर्नी बहुत लंबी हो जाती। क्योंकि सीखने में फिर जो है जो पॉइंट्स वो बता देते हैं या फिर अपने एक्सपीरियंस से जो चीज़ शेयर कर देते हैं वो, क्योंकि फिर खुद मेरे को वो फेस करनी पड़ती, तो वो मेरे को क्या होता है वो फेस करने से पहले वो चीज़ समझा देते हैं और वो बताने की कोशिश करते हैं।
एब्सोल्युटली।
तो ये मेरे लिए एक बहुत जो है वो जर्नी को कट करने में बहुत एडवांटेज रही है।
मामा जी का नाम क्या है, if I can ask?
Uh, Surendra Singh Rana.
Okay, तो श्री सुरेंद्र सिंह राणा जी, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि दैट काइंड ऑफ माइंडसेट हम चाहते हैं कि पूरे इंडिया के लोगों में हो कि वो आगे लेके आएँ बाकी के जो अपने जान पहचान के लोग हैं या किसी को भी मेंटर करते हैं वो, बिकॉज ये माइंडसेट है बट के लॉस ही तो होता है यार, और अगर जिसका प्रॉफिट हो रहा होता है ना वो शेयर नहीं करता है क्योंकि वो सोसाइटी में उसने बहुत कुछ झेला होता है। ऐसा नहीं है मामा जी ने शुरू से ही प्रॉफिट देखा होगा, मामा जी ने एक लाइफ देखी होगी, क्योंकि उनकी जो हिस्ट्री होगी ना, जो उनका ज़माना होगा उस टाइम पे तो दुनिया कुछ और ही अलग होएगी stock market को लेके।
हम्म हम्म। हम्म
तो he must have seen a lot of things, उसके बावजूद वो आगे लेके आ रहे हैं।
hmm hmm
हम चाहते हैं कि इस जनरेशन के लोग जो मामा या चाचा बने ना, या पापा बने या माँ बने या जैसे भी जो भी रिलेशन में है, वो अपने बच्चों को वो stock market को लेके पॉजिटिव वाइब्स ही दें कि इसमें नुकसान होता है, but if you go calculation के साथ, इफ़ यू गो डिसिप्लिन के साथ, तो definitely these kind of things help.
हम्म हम्म।
अब इन 2035 अगर मैं लेके जाऊं Sanchit, तो आप क्या कर रहे होगे 12-13 साल बाद? कभी सोचा है कभी लॉन्ग टर्म प्लान?
अ, मेरा जो अभी के लिए गोल है, मैंने एक गोल खुद के लिए सोचा हुआ है कि मेरे को यूएस में जाके अपना खुद का एक हेज फंड ओपन करना है।
Oh my God, okay, you are the second person ना, एक और भी हैं जिन्होंने कहा था ये चीज़, अभिषेक कर हैं, उनका भी कुछ ऐसा था बट उन्होंने प्लान चेंज कर दिया अभी, बट देन या
<laughs> हम्म। हाँ जी। तो मेरा एक गोल है, मतलब जब से मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड हूँ। मतलब कई मैंने डॉक्यूमेंट्रीज देखी है जो यूएस के ट्रेडर्स हैं उनकी, माइकल बरी हो गए, वो एक बहुत इम्पोर्टेंट बड़े trader है।
हाँ। यस,
और अब तो उन ट्रेडर्स की जर्नी देख के मेरे को भी ऐसा लगता है कि मैं उस लेवल पे पहुंचूं कि मैं लोगों का फंड मैनेज करूं और जो है वो हेज फंड एक अपना यूएस में ओपन करूं। और एक इंडियन बंदा भी होना चाहिए कि भाई इंडिया का नाम रोशन कर रहा है वहाँ पे, कि इंडिया से भी कोई बंदा है जो इतना बड़ा हेज फंड ओपन करके वहाँ पे जो है वो वर्क कर रहा है। तो ये मेरा गोल है अभी के लिए, लाइफ गोल जो मैंने अभी के लिए बनाया हुआ है।
क्या बात है यार। बिगर बड़े बड़े सपने जब बंदा देखता है ना तो भगवान साथ में शक्ति दे ही देता है उनको पूरा करने की। और मेंटरशिप जैसे इनकी यो केस है, बट साथ में एक हंगर भी तो रखा हुआ है। You know what you want do, you know कि अभी क्या कर रहे हो, and you know your reality as well. ये तीनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। बंदे को अपनी reality check time to time लेते रहना चाहिए। बंदे को पता होना चाहिए कि उसमें वो हंगर ज़िंदा रहे, चार साल से ज़िंदा है हंगर, साथ में चलो जो भी है। और बड़े प्लान हैं। हेज फंड जिन लोगों को नहीं पता, it's it's a huge thing, बहुत बड़ी चीज़ होती है कि, और ख़ुद को चलाना ये तो बहुत, talking about billions of dollars, तो उस हिसाब से we wish you all the very best Sanchit. And this was an amazing conversation, बहुत मज़ा आया यार, बहुत चीज़ें कोशिश की अपन ने अलग अलग पॉइंट इन टाइम के टच करने की। What do you think, ऐसी क्या चीज़ें कुछ बताना चाहोगे ऑडियंस को, where you feel that they should know?
Actually मैं जो बताना चाहूँगा, मेन जो चीज़ है कि इस फील्ड में अगर आप आना चाहते हो तो प्लीज़ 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 टाइम जो है इस इसमें टाइम दीजिए, मेहनत दीजिए अपने आप को।
Yes,
अगर आप मेहनत नहीं कर सकते, टाइम इसमें स्पेंड नहीं कर सकते, तो प्लीज़ अपना कैपिटल बर्न करने के लिए मत आइए इस फील्ड में। मैं सिंपल बोलूँगा, अगर आपको सही में प्रॉफिटेबल होना है या फिर इस फील्ड में सक्सेसफुल भी होना है, थोड़ा बहुत भी सक्सेस आपको चाहिए, तो मेहनत तो आपको पूरी देनी पड़ेगी। अगर आप और किसी फील्ड में जाते हो तो वहाँ भी मेहनत लगती है, तो ये भी सेम फील्ड है, ये भी एक प्रोफेशन की तरह आप इसे लीजिए, ना कि सिर्फ लोग इसको सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस के जरिए देखते हैं। आप अपने आप को एक बेहतर trader बनाने की जो है वो चीज़ सीखिए, तो वो आपके लिए एक बहुत जो है वो बेहतर रहेगी। लॉन्ग टर्म में आप जो है वो बहुत इम्प्रूव कर पाएंगे अपने आप को।
एब्सोल्युटली यार, ये ये चीज़ अगर जहन में चले जाए ना, अगर फंडामेंटल्स में चले जाए अपने जनरेशन के या जैसे भी, डेफिनेटली जो लोग ट्रेडिंग ट्रेडिंग के लिए आएंगे, कहते हैं ना कि सौ में से नब्बे लोग या पचानवे लोग नुकसान खाते हैं और पाँच सात परसेंट कमाते हैं, वो परसेंटेज चेंज करनी है अपने को, और वो percentage in the earlier stage of हर एक trader की लाइफ में ही चेंज होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि साल बाद प्रॉफिटेबल हो रहे हैं, वो ब्रेक इवन टाइम जल्दी करना है। Thank you so much for this advice as well Sanchit. And Sanchit का एक यूट्यूब चैनल भी है जिसको हम टैग करेंगे, नाम भी बड़ा यार सेक्सी है <laughs> मिस्टर स्कैल्पर, पता है कि and you put every day I think आप रोज़ फ्रीक्वेंसी है आपकी लगातार वीडियोस डालने की, एंड दैट्स ऑल्सो तपस्या फॉर मी।
हाँ जी, हाँ जी।
इस चीज़ को मैं पॉजिटिवली, बहुत पॉजिटिवली देखता हूँ। डेफिनेटली उन लोगों की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ जिन जो एटलीस्ट डिसिप्लिन है इन लाइफ में, not in just in content. बहुत मज़ा आया। Thank you so much for sparing time with us, and this video definitely will help a lot of traders.
Thank you sir.